हेलो, नमस्कार एंड जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से platform By Navin Kumar Singh के यूट्यूब चैनल पर। मैं मधु शर्मा आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। चलिए, तो आज का क्वेश्चन आपके सामने है, इसको पढ़ना प्रारंभ कीजिए और आंसर देने का सिलसिला जारी कीजिए। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, किसने कहा था कि अठारह सत्तावन की घटना का प्रारंभ धर्म के संघर्ष के रूप में हुआ था और उस घटना का अंत स्वतंत्रता संग्राम के रूप में हुआ? किसने कहा था? यह कथन किसका है? किस इतिहास का या विद्वान का यह कथन है? किस इतिहासकार का या विद्वान का यह कथन है? मैं आपके आंसर्स का वेट कर रही हूँ, ठीक है। तो इसका जो एक्चुअली जो सही आंसर होगा मेरे प्यारे साथियों, वो होगा आपका डॉक्टर एस एन सेन। वो होगा आपका क्या होगा आंसर होगा A option, doctor S N Sen. अब यहाँ पे सुनने वाली बात यह है कि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, इसके बारे में अलग-अलग इतिहासकारों में अलग-अलग मत है। मतलब बहुत सारे विद्वानों और इतिहासकारों में यह मतभेद है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को किस नाम से पुकारा जाए, प्रथम स्वाधीनता संग्राम के रूप में पुकारा जाए या अंग्रेजों के विरुद्ध भारतीयों का युद्ध के नाम से पुकारा जाए या पहली स्वतंत्रता संग्राम के नाम से पुकारा जाए। तो अलग-अलग इतिहासकारों में, विद्वानों में अलग-अलग मत है। तो हम लोग पहले बात करेंगे तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति है, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी? मेरठ से हुई थी। और मेरठ में सर्वप्रथम सैनिकों के द्वारा सर्वप्रथम सैनिकों के द्वारा यह विद्रोह प्रारंभ हुआ था। उसमें क्या हुआ था कि नए एनफील्ड राइफल लाए गए थे, उसमें जो उपयोग में थे ब्रेसबेल राइफल, ठीक है, ब्रेसबेल राइफल के स्थान पर नए एनफील्ड राइफल लाए गए थे सैनिकों के लिए। और इसमें यह अफवाह फैल गई थी कि ये जो एनफील्ड राइफल के जो मुंह के पास में इसके गन में जो लगा हुआ था उसमें चर्बी भरे कारतूस लगाए गए थे। अब चर्बी वाले कारतूस लगाए गए थे तो ये चर्बी वाले जो कारतूस थे यह गाय और सुअर के बने हुए हैं। किसके बने हैं? ये गाय और सुअर के बने हैं। इस कारण से सिपाहियों में आंतरिक क्या हो गया, विद्रोह हो गया और उन्होंने सामूहिक रूप से क्या कर दिया, विद्रोह कर दिया। सर्वप्रथम मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का विद्रोह किया। तो इस प्रकार से तत्कालिक कारण से यह आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हुई। अब हम लोग इसके आगे बात करेंगे कि अलग-अलग जो भी आपके इतिहासकार हैं उनके क्या-क्या विचार थे, उन्होंने इन पर क्या एनालिसिस किया, क्या रिसर्च करके इसके बारे में बताया। चलिए, तो पहला जो आप देख पा रहे हैं अशोक मेहता। अशोक मेहता के बारे में जो आप देख पा रहे हैं, अशोक मेहता का यह कथन था कि यह क्या पूर्णतः राष्ट्रीय विद्रोह था। अशोक मेहता ने इस विद्रोह को पूर्णतः राष्ट्रीय विद्रोह का नाम दिया, पूर्णतः राष्ट्रीय विद्रोह का नाम दिया।
जो अठारह सत्तावन की क्रांति है यह पूर्णतः क्या थी आपकी, आ, क्या बोलते हैं, राष्ट्रीय विद्रोह था। यह कथन किसका था? अशोक मेहता था। अगला आपके सामने जो दिख रहा है बीडी सावरकर। बीडी सावरकर ने क्या कहा था? उन्होंने कहा था कि राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए सुनियोजित युद्ध था। ये जो अठारह सत्तावन की क्रांति है यह जो है राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए, राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए सुनियोजित, सुनियोजित युद्ध था। अगला जो आपके सामने दिख रहे हैं doctor R C Majumdar. Majumdar ji का क्या कहना था? इनका कहना यह था कि यह विद्रोह ना तो पहली स्वतंत्रता संग्राम थी, ना ही राष्ट्रीय क्रांति थी और ना ही यह आपकी पहली स्वाधीनता संग्राम थी। इनका क्या कहना था कि ना ही, ना ही स्वतंत्रता संग्राम थी और ना ही, कॉमा करते जाइएगा, ना ही राष्ट्रीय विद्रोह था, ना ही राष्ट्रीय विद्रोह था और, और ना ही प्रथम स्वाधीनता, प्रथम स्वाधीनता संग्राम था। ये कथन किसका है? इनका है। अब मैं आपको और कुछ नए नए विद्वानों के मत के बारे में बताना चाहूंगी जो अलग-अलग विद्वानों ने अपना अलग-अलग नाम दिया, ठीक है। चलेंगे हम लोग बात करेंगे। तो ये आपके हो गए ऑप्शन के साथ। अब जो कुछ विदेशी जो विद्वान थे उनका क्या कहना था इनके बारे में हम लोग जानेंगे। तो एक थे आर रीज। आर रीज ने क्या कहा था कि यह धर्मांधों का ईसाइयों के प्रति विद्रोह था। आर रीज, आर रीज ने क्या कहा कि यह, यह युद्ध धर्मांधों का, धर्मांधों का ईसाइयों के, ईसाइयों के विरुद्ध विद्रोह था। टी आर होम्स ने क्या कहा? टी आर होम्स ने कहा कि यह सभ्यता और बर्बरता के बीच युद्ध था। यह सभ्यता और बर्बरता के बीच, सभ्यता और बर्बरता के बीच युद्ध था। यह सभ्यता और बर्बरता के बीच युद्ध था। उसके बाद ध्यान से सुनिएगा, अगला जो थे आपके सीले और लॉरेंस ने क्या कहा कि यह पूर्णतः क्या था, सैनिक विद्रोह था। सीले और लॉरेंस, सीले और लॉरेंस ने क्या कहा कि यह पूर्णतः सिपाही विद्रोह था। यह पूर्णतः क्या था? सिपाही विद्रोह था। ठीक है, यह पूर्णतः क्या है? सिपाही विद्रोह है। तो आप क्या कर लीजिए, इसको स्क्रीनशॉट कर लीजिए, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। पहली बार फॉर्म भरे हैं, अच्छी बात है, तैयारी अच्छे से कीजिए, जल्दी ही आपका हो जाएगा। सीता कुमारी PDF मिल जाएगा जी बिल्कुल, इसका आपका टेस्ट का क्वेश्चन मिल जाता है आपको, इंस्टीट्यूट में भी मिल जाएगा और ऑनलाइन एप्लीकेशन पे भी मिल जाएगा, डिस्कशन आपको यहाँ पे मिल रहा है। ठीक है, चलिए चले हम लोग आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? मतलब जो आपका सही नहीं है आप उसको छाट के आंसर करके निकाल लीजिए। देखिए पहला जो आपको सामने दिख रहा है, नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ साठ में हुआ। यस, नील विद्रोह जो है आपका अठारह सौ उनसठ साठ में कहाँ हुआ था? यह आपका बंगाल में हुआ था। ठीक है, बंगाल में हुआ था, ये आपका बिल्कुल सही है। अगला क्या है? जयंतिया विद्रोह 1860 और तिरसठ में हुआ था, बिल्कुल सही है। और यह नंगबाह के नेतृत्व में किया गया, नंगबाह, नंगबाह के नेतृत्व में हुआ, यह भी आपका क्या हो जाएगा? सही है। अगला है कुकी विद्रोह और कूका विद्रोह। ध्यान से सुनेंगे, दोनों अलग अलग विद्रोह है। तो कुकी विद्रोह आप देख रहे हैं 1917 से लेके 19 में हुआ, यस बिल्कुल यह आपका सही है। और यह विद्रोह कहाँ हुआ था? मणिपुर में हुआ था। जबकि कूका विद्रोह जो आप देख रहे हैं 1832 से लेके 40 नॉट, ये रॉन्ग है। अठारह सौ उनतालीस ईस्वी के आसपास में आपका कूका विद्रोह हुआ था। और ध्यान से सुनेंगे दोस्तों, अब हम लोग कूका विद्रोह के बारे में जानेंगे तो आपके एग्जाम में कभी-कभी उनतालीस की जगह चालीस भी लिख के आएगा, तो आप परेशान नहीं होंगे। इसकी शुरुआत किसने किया था? तो इसकी जो शुरुआत है भगत जवाहर मल ने किया था। इसकी शुरुआत किसने किया था? भगत जवाहर, भगत जवाहर मल ने किया था। ठीक है, भगत जवाहर मल ने किया था। तो आंसर क्या हो जाएगा? D option is correct answer. आपको गलत वाला छांटना है तो आप गलत वाला क्या कर दीजिए, सही बना दीजिए जो कि सही है। अब हम लोग बात करेंगे कि इसकी शुरुआत, कूका विद्रोह की शुरुआत जो है 1840 में हुआ था, भगत जवाहर मल। अब इसके जो नेता थे वो कौन-कौन थे उसके बारे में भी आपके एग्जाम में पूछता है। बालक राम सिंह और बाबा राम सिंह इस विद्रोह के नेता थे, तो आप इनका भी नाम लिख लेंगे। नेता या नायक के रूप में पूछता है कि नेता कौन थे इस विद्रोह के, तो बाबा, बालक, बालक राम सिंह ठीक है, और बाबा बाबा सिंह, बालक सिंह और बाबा राम सिंह, बालक सिंह और बाबा राम सिंह, ये दो थे इनके नेता। तो आपके एग्जाम में कभी-कभी ये भी पूछ लेता है, ये भी पूछ लेता है, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट करते हुए चलेंगे और धीरे-धीरे आराम से आगे बढ़ते चलेंगे, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट। वेरी गुड, बहुत मजा आ रहा है दोस्तों, आपने बिल्कुल सही आंसर दिया है। गांधी जी ने अपना प्रथम सत्याग्रह आरंभ कहाँ किया था? गांधी जी के बारे में तो आप लोग रट रट के पढ़ते हैं ना, लेकिन देखिए जरा सा भी आपकी सावधानी हटेगी और दुर्घटना घट जाएगी। गांधी जी का सत्याग्रह आंदोलन के बारे में पूछ रहा है, इसने पूछा पहली बार, यहाँ पे एक टर्म आप ध्यान देंगे, कहीं भी भारत के बारे में नहीं लिखा है, ठीक है, कहीं भी भारत के बारे में नहीं लिखा है। तो यहाँ पर सुनने वाली बात यह है कि गांधी जी ने अपना पहला सर्वप्रथम सत्याग्रह आंदोलन जो है दक्षिण अफ्रीका में स्टार्ट किया था, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दक्षिण अफ्रीका इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब हम लोग बात करेंगे कि दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी ने पहला सत्याग्रह शुरू ही क्यों किया, ठीक है। तो 1906 में स्थानीय भारतीयों के खिलाफ वहां पे ट्रांसवाल एशियाटिक अध्यादेश, ट्रांसवाल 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 एशियाटिक एशियाटिक अध्यादेश अध्यादेश के विरोध में के विरोध में इन्होंने प्रारंभ किया था। और यह जो है अध्यादेश वहां पर जो उन वहां पे स्थानीय भारतीय थे स्थानीय भारतीय थे उनके खिलाफ लाया गया था। और सबसे पहली बात रंग भेद की नीति पर, ठीक है, रंग भेद की नीति पर गोरे काले के अंतर पर उन्होंने क्या किया था, अपना आवाज उठाया था, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, B option is correct answer. लेकिन अगर आपसे पूछ दे कि भारत में सर्वप्रथम इन्होंने सत्याग्रह कहाँ प्रारंभ किया, तो वही अपने बिहार की धरती, जैसा कि आप सभी जानते हैं 1917 में बिहार की धरती चंपारण, बिहार के धरती चंपारण से इन्होंने प्रारंभ किया था। और किस लिए, नीलकठिया प्रणाली, नीलकठिया प्रणाली को लेकर किसानों के प्रति इन्होंने क्या किया था, विद्रोह करवाया था, इन्होंने आंदोलन चलाया सत्याग्रह का। तो आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगला चलेंगे, अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से एक ने प्रथम विश्व युद्ध के समय, प्रथम विश्व युद्ध के समय भारत की रक्षा के कानून के प्रावधानों को, जिसे 1915 में पंजाब में गदर के विरुद्ध इस्तेमाल किया गया था, शांति के समय भी जारी रखना चाहा था, ठीक है। तो कौन एक ऐसे व्यक्ति थे जो गदर के विरुद्ध इस्तेमाल किए थे, और ध्यान से सुनेंगे, विश्व, द्वितीय विश्व युद्ध के समय भी इस्तेमाल किया गया था शांति के लिए। तो कौन ऐसे इसमें व्यक्ति हैं जिन्होंने उस नियम को 1915 में, अब ध्यान दीजिएगा 1915 में कौन था भारत में, याद कीजिएगा, बताइए जल्दी से। और वो कौन सा अधिनियम था, वो कौन सा अधिनियम था, जल्दी से बताएं। जयपुर की धरती से प्रणाम, पटना की धरती से आपको आशीर्वाद मेरे दोस्त रघुवीर मीना जी, ठीक है। चलिए वेरी गुड, आंसर आने का सिलसिला जारी हो गया है। चलिए बहुत अच्छा, चलिए तो हम लोग आगे चलते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, हॉर्डिंग द्वितीय, ठीक है। Option is C, option is very good answer, Hardinge द्वितीय, हॉर्डिंग द्वितीय। अब हॉर्डिंग द्वितीय की हम लोग बात करेंगे। इन्होंने क्या किया था कि राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम लाया था। इन्होंने क्या लाया था, राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम लाया था, राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम, अधिनियम 1915 में लाया था, ठीक है, इसी की बात हो रही है। अब हॉर्डिंग द्वितीय के कार्यकाल में क्या-क्या भारत में हुआ, तो पहली बात हॉर्डिंग द्वितीय के काल में 1911 में, 1911 में दिल्ली दरबार का आयोजन हुआ, ठीक है, दिल्ली दरबार का आयोजन हुआ और इसमें ब्रिटिश के राजा जॉर्ज पंचम, जॉर्ज पंचम और इनकी पत्नी जो रानी मेरी थी वो भारत आए थे साथ में। और सबसे खास बात यह थी कि ये जो दिल्ली दरबार का आयोजन हुआ था इसमें दो तीन मुख्य बातें थी। पहला, बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया गया, बंगाल विभाजन को कैंसिल कर दिया गया, रद्द कर दिया गया। अगला क्या बात था कि जो आपकी, अ, क्या बोल सकते हैं, भारत की राजधानी है कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई इन्हीं के काल में। भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित की गई। उसके बाद एक खास बात और, बंगाल को बिहार से अलग किया गया था, ठीक है, बिहार अलग हुआ। कर्जन नहीं मेरे दोस्त, कर्जन के टाइम पे तो बंगाल विभाजन हुआ था। लॉर्ड कर्जन के टाइम पे जो है आपका 1905 में ये आपका बंगाल विभाजन हुआ था, बंगाल विभाजन हुआ था। यहाँ पर बंगाल विभाजन को कैंसिल कर दिया गया, मतलब फिर से मर्ज कर दिया गया, ठीक है, समझ में आ रही है। कर्जन के जस्ट बाद, कर्जन 1905 से लेके 1911 तक रहे, उनके जस्ट बाद 1910 तक रहे, उनके जस्ट बाद हॉर्डिंग का कार्यकाल आया, ठीक है, हॉर्डिंग द्वितीय का कार्यकाल आया, हम लोग उनकी बात कर रहे हैं, ठीक है। तो राजधानी जो कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित कर दी गई और ध्यान से सुनेंगे, हमारे बिहार को बंगाल से अलग कर दिया गया, बिहार को बंगाल से अलग कर दिया गया, बंगाल से अलग कर दिया गया। तो इतनी सारी खास बात आपका यहाँ पर हो गए, ठीक है।
तो चले हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आप स्क्रीनशॉट करते चलेंगे, ठीक है। सेट बारह का सॉल्यूशन हो गया है। यस मेरे दोस्त आर्यन राजदी, सेट बारह का डिस्कशन हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट अगला देखेंगे, यह कथन कि हम भारत को या तो आजाद कराएंगे अथवा आजादी के प्रयास में दिवंगत होंगे, ये कथन किसका है? या तो हम भारत को आजाद कराएंगे ये या आजादी दिलाने के कार्यक्रम में मर जाएंगे, अपने आप को देश के प्रति आहुति दे देंगे, ये कथन किसका है? किससे जुड़ा हुआ है? किससे जुड़ा हुआ है? किस आंदोलन से जुड़ा हुआ है? असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, वैयक्तिक सत्याग्रह या भारत छोड़ो आंदोलन, किस आंदोलन से यह आपका जुड़ा हुआ है? फटाफट से आंसर देंगे, किस आंदोलन से यह जुड़ा हुआ है? क्वेश्चन नंबर पांच का आंसर देंगे सभी लोग। विजय कुमार निराला जी पूछ रहे मैम चार का आंसर, चार का आंसर सी ऑप्शन था। देखिए यहाँ पे चार का ऑप्शन आंसर जो था सी ऑप्शन करेक्ट है, होर्डिंग द्वितीय। क्वेश्चन नंबर पांच का आंसर बताएं। तो यह जो आप देख रहे हैं, ये जो नारा है करो या मरो को नारा, करो या मरो, करो या मरो के नारा को एक्सप्लेनेशन करके दिया हुआ है, ठीक है। तो आप याद कीजिए करो या मरो का नारा किसने दिया था और कब दिया था, ठीक है। तो ये किसने दिया था? महात्मा गांधी ने दिया था। कब दिया था? भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। याद कीजिए भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई और कहां से हुई? भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत ध्यान से सुनेंगे आठ अगस्त 1942 यानी 1942 को स्टार्ट हुआ। और ध्यान से सुनेंगे यहाँ पे खास बात क्या थी कि यह जो है बॉम्बे के बॉम्बे के ग्वालिया टैंक मैदान, ग्वालिया टैंक मैदान से महात्मा गांधी ने सारे देशवासियों को संबोधन करते हुए किया कि करो या मरो, या तो तुम अपने आप को देश के काम में आओ या तो खुद ब खुद काम करते करते मर जाओ, ठीक है, यानी अपने प्राणों की आहुति दे दो। यह कब हुआ? आठ अगस्त 1942 में हुआ। और सबसे खास बात यह है कि जस्ट अगले ही दिन ऑपरेशन जीरो आवर के तहत, ऑपरेशन जीरो आवर के तहत, ऑपरेशन जीरो आवर के तहत क्या कर लिया गया? सभी राजनेताओं को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया गया। तो आंसर क्या हो जाएगा? भारत छोड़ो आंदोलन, D option is correct answer.
ठीक है, भा-, भारत छोड़ो आंदोलन 1942। अब यहाँ पे दो तीन बात हम लोग और सुन लेंगे कि इस समय गांधी जी जब भाषण दे रहे थे तो उन्होंने लगातार 45 मिनट का भाषण दिया और उसी समय वहीं पर खड़े थे पट्टाभी सीतारमैया। वो कह रहे हैं कि बाप रे बाप, गजब भाषण दिया महात्मा गांधी ने। उन्होंने कहा कि महात्मा गांधी जब भाषण दे रहे थे, उपदेश दे रहे थे, देश को सामूहिक रूप से संबोधन कर रहे थे, तो उस समय वो किसी पैगंबर के अवतार के रूप में नजर आ रहे थे। ठीक है, तो ये आपका एग्जाम में पूछ सकता है कि जो, अ, क्या बोल सकते हैं, अ, पट्टाभी सीतारमैया ने, पट्टाभी सीतारमैया ने, पट्टाभी सीतारमैया ने महात्मा गांधी को, महात्मा गांधी को पैगंबर के देवदूत, पैगंबर का देवदूत, पैगंबर का देवदूत की संज्ञा दी। पैगंबर के ही लिखिए, पैगंबर के देवदूत की संज्ञा दी थी। ठीक है, पैगंबर के देवदूत की संज्ञा दी थी। क्लियर है? ये बिहार एसएससी के लिए है अंधभक्त। पहले तो आप जाके अपना नाम चेंज करो, बहुत ही खराब नाम लग रहा है। ठीक है। <laughs> यस, ये बिहार एसएससी के लिए ही है। ऑपरेशन जीरो आवर 9 अगस्त 1942। वेरी गुड, बहुत अच्छा। मैंने बोला जस्ट अगले दिन, ठीक है, मैंने क्या बोला, जस्ट इसके नेक्स्ट डे, नेक्स्ट डे का मतलब 9 अगस्त, ठीक है, नेक्स्ट डे का मतलब 9 अगस्त, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, आजाद हिंद फौज दिवस किस तिथि को मनाया गया? आजाद हिंद फौज दिवस किस तिथि को मनाया गया? तारीख बताएंगे, तारीख बताएंगे। आजाद हिंद फौज दिवस किस तारीख को मनाया गया? तो हम लोग पहले आजाद हिंद फौज की बात करते हैं। आजाद हिंद फौज, और इसके बाद हम लोग बात करेंगे आजाद हिंद सरकार की। दोनों साथ में याद रखेंगे, बड़ा ही स्टूडेंट में कंफ्यूजन होता है। देखिएगा, आजाद हिंद फौज की स्थापना रास बिहारी बोस के द्वारा 1942 में जापान में किया गया था। ठीक है, 1942 में ये रास बिहारी बोस के द्वारा, रास बिहारी बोस के द्वारा किया गया था। कहाँ किया गया था? जापान के टोक्यो में।
ठीक है, जबकि आजाद हिंद सरकार की स्थापना सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया गया था। कहाँ किया गया था? सिंगापुर में। ये भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है, सिंगापुर में किया गया। ये दोनों अलग अलग क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में बड़ा ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब ध्यान सुनिएगा कि ये जो है सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में, ये जो है तारीख आपके एग्जाम में पूछेगा 21 अक्टूबर 1943, 21 अक्टूबर 1943 को। अब हम लोग बात करते हैं किसका, आजाद हिंद फौज दिवस। दिवस की बात करेंगे तो यह मेरे दोस्त किस तारीख को मनाया गया? तो यह 12 नवंबर 1945 को मनाया गया। ठीक है, कब मनाया गया? 12 नवंबर 1945 को। Answer A option is correct answer. ठीक है, वेरी गुड, सभी लोग का बिल्कुल सही आंसर है जिन लोगों ने भी ए ऑप्शन दिया है। ठीक है, नेक्स्ट, अगला, निम्न में से किस वायसराय ने सबसे पहले पृथक निर्वाचक मंडल, ये क्वेश्चन तो न जाने मैं कितना बार आपको बता चुकी हूँ और मुझे उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे तरीके से इसको याद कर लिए होंगे, की व्यवस्था मुसलमानों को जीतने एवं उन्हें कांग्रेस के विरुद्ध करने के लिए इस्तेमाल किया था। देखिए, ब्रिटिशों की या अंग्रेजों की शुरू से ही यही राज थी, फूट डालो और राज करो। लेकिन आप अपने प्यारे भोले भाले भारतीय लोग कभी उनके खराब मंसूबों को समझ ही नहीं पाते थे। ठीक है, लेकिन क्या किया जाए, भगवान के घर में देर है पर अंधेर नहीं। देर से ही सही लेकिन लोगों की अकल ठिकाने आए। लेकिन फिर भी आज भी बहुत लोगों के मन में जाति को लेके, धर्म को लेके अलग अलग क्या है, मतभेद चल रहा है। ठीक है, आप सबसे पहले इतना ध्यान रखो कि जाति धर्म से पहले आप एक क्या है, इंसान है और आपस में भाई भाई हैं। ठीक है, चलेंगे हम लोग आगे बात करेंगे। पृथक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था किसने किया था? आप सभी को पता होगा कि पृथक निर्वाचन मंडल सांप्रदायिकता के आधार पर 1909 में सर्वप्रथम आया था। ठीक है, और यह लॉर्ड मिंटो द्वितीय के टाइम पर आया था। आंसर हो जाएगा D option is correct answer. अब हम लोग बात करेंगे 1909 के अधिनियम को मॉर्ले मिंटो सुधार के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? मॉर्ले मिंटो सुधार के नाम से जाना जाता है। इसमें जो थे भारत में मिंटो जो थे वायसराय थे और मॉर्ले जो थे भारत सचिव थे। ठीक है, भारत सचिव थे। और इसी एक्ट के तहत मुस्लिमों को मुस्लिमों को सांप्रदायिकता के आधार पर सांप्रदायिकता के आधार पर पृथक निर्वाचन दे दिया गया, पृथक निर्वाचन दे दिया गया। अब सांप्रदायिकता का जो कारण था वो कहाँ से स्टार्ट हुआ था? तो भारत में सांप्रदायिकता का उदय अलीगढ़ से माना जाता है, अलीगढ़ से माना जाता है। क्लियर है? तो ये आपको अच्छे, काफी अच्छे से याद हो गया होगा। उसके बाद यहाँ पे एक और अगले, अगला जो एक्ट आता है 1919 का एक्ट।
इसे जो है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जानते हैं। ठीक है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार के नाम से जानते हैं। और उसके बाद धीरे धीरे अलग अलग धर्मों, यहाँ पर मुस्लिमों को पृथक निर्वाचन दे दिया गया था। यहाँ पर क्या हुआ, सिख और ईसाइयों को, सिख एवं ईसाइयों को पृथक निर्वाचन दे दिया गया। ठीक है, अब हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पे मिंटो के बाद अगला जो आपके जो ऑप्शंस दिख रहे हैं उनके ऑप्शंस की भी हम लोग बात कर लेते हैं। ठीक है, तो अगला जो आपको ऑप्शन दिख रहा है कर्जन। लीजिए, कर्जन के बारे में बड़ा लोग पूछ रहे थे कि मैम बंगाल विभाजन किसके टाइम पर हुआ, तो बंगाल विभाजन जो है लॉर्ड कर्जन के टाइम पर हुआ। साथ ही साथ इसने भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम भी पास किया। तो दो तीन बात आप यहाँ से लिख लें, यहाँ लिखेंगे, यहाँ मैं लिख दे रही हूँ। ठीक है, बंगाल विभाजन, बंगाल विभाजन कर्जन के टाइम पर हुआ। उसके बाद क्या हुआ, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम, विश्वविद्यालय अधिनियम आया। और साथ ही साथ कर्जन के टाइम पे भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना किया गया। भारतीय पुरातत्व, भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना की गई। साथ ही गुप्तचर विभाग, गुप्तचर विभाग की स्थापना भी किसके टाइम पर किया गया, तो आपका कर्जन के टाइम पर। हार्डिंग द्वितीय के बारे में अभी जस्ट हमने बताया। अब हम लोग लॉर्ड इरविन के बारे में बात करेंगे। इरविन के टाइम पर ही साइमन कमीशन भारत आया था, बंबई पहुंचा। Simon commission, Simon commission Bombay पहुंचा। ठीक है, साइमन कमीशन बंबई पहुंचा। और एक और क्या खास तो याद आ रहा है, गांधी इरविन समझौता, गांधी इरविन समझौता। ठीक है, तो ये दो तीन बातें आपको खास करके ध्यान रखने जो आपके एग्जाम में पूछेंगे। ठीक है, चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन पढ़िएगा, गांधार कला शैली एक संश्लेषण है। गांधार कला शैली जो है किन किन दो व्यक्ति, दो कलाओं को मिलकर बनाया गया है, जल्दी से बताएं, मैं आपके आंसर का वेट कर रही हूं, जल्दी से बताएं।
गांधार कला शैली किन दो शैलियों का मिश्रण है? आंसर आने का सिलसिला जारी हो गया। वेरी गुड, बहुत अच्छा। गांधार कला शैली जो है भारतीय तथा यूनानी कला का मिश्रण है। गांधार कला शैली है जो भारतीय कला और यूनानी कला का मिश्रण है। आंसर क्या हो जाएगा? D option is correct answer हो जाएगा। अब हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे कि अब भारतीय कला और क्या बोल सकते हैं, भारतीय कला और यूनानी कला की बात करेंगे। तो गांधार कला इक्वल टू भारतीय कला प्लस यूनानी कला, ठीक है। अब हम लोग भारतीय कला की बात करेंगे तो भारतीय कला में सर्वप्रथम अपना जो स्वदेशी पूर्ण रूप से जो कला है, स्वदेशी कला, वो है आपका मथुरा कला, ठीक है। कौन है? मथुरा कला। अब इसका जो विकास हुआ किस शासन काल में हुआ और किस राजा के टाइम पर हुआ, ठीक है, यह जो है किस शासन में हुआ, तो कनिष्क के शासन काल में, कनिष्क के, कनिष्क के शासन में, कनिष्क के शासन में सर्वाधिक इसका विकास हुआ, सर्वाधिक विकास हुआ। यहां से दो तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछता है कि महात्मा बुद्ध की पहली मूर्ति, महात्मा बुद्ध की पहली मूर्ति किस कला में बनाई गई और सर्वाधिक मूर्ति किस कला में बनाई गई। यह आपके एग्जाम में Kanishka, very good, Kanishka very good, बहुत सही है आपका, बिल्कुल आंसर सही है। हम लोग बात करेंगे कि महात्मा बुद्ध की जो पहली मूर्ति है वो किस कला में बनाई गई, तो आपके एग्जाम में पूछा हुआ है, बड़ा ही महत्वपूर्ण है कि महात्मा बुद्ध की मूर्ति सर्वप्रथम मथुरा कला में बनाई गई। ये लिख लीजिएगा आप सभी लोग, महात्मा बुद्ध की सर्वप्रथम, सर्वप्रथम मूर्ति मथुरा कला, मथुरा कला में बनाई गई, ठीक है। और मथुरा कला की खास विशेषता क्या है? लाल बलुआ पत्थर, लाल बलुआ पत्थर से यह निर्मित था, लाल बलुआ पत्थर से निर्मित था, ठीक है। और अगला जो आपको दिख रहा है क्वेश्चन जो आपसे एग्जाम में पूछता है, महात्मा बुद्ध की, महात्मा बुद्ध की सर्वाधिक मूर्तियां, ये दोनों अलग-अलग क्वेश्चन है दोस्त। सर्वाधिक मूर्तियां, सर्वाधिक मूर्तियां किस कला में बनाई गई, तो गांधार कला में। ये दोनों आप अलग-अलग अच्छे से याद रखेंगे। अब यहाँ पर कनिष्क की बात हो रही है, कुषाणों की बात हो रही है, तो आपके एग्जाम में पूछता है कनिष्क जो है किस धर्म से संबंधित है, तो कनिष्क जो है बौद्ध धर्म के, बौद्ध धर्म के, ध्यान से सुनेंगे, बौद्ध धर्म में एक हीनयान और एक महायान के बारे में चर्चा है। तो जो आपके कनिष्क हैं ये बौद्ध धर्म के महायान शाखा से संबंधित है। किससे संबंधित है? महायान शाखा से। यह भी आपके एग्जाम में पूछा हुआ है, आप इसको भी ध्यान रखेंगे। लव you ma'am, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। Avinash Kumar, love you all of you. मैं आप सभी से बहुत प्रेम करती हूँ, ठीक है। मेरे लिए कोई कम और ज्यादा नहीं है, आप सभी मेरे लिए बराबर हैं, ठीक है। आप इसको क्या करेंगे, स्क्रीनशॉट चलेंगे करेंगे, फिर हम लोग आगे करेंगे। जल्दी से स्क्रीनशॉट कर ले। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन मोक्ष के साधन के रूप में ज्ञान, कर्म तथा भक्ति को महत्व देता है? मोक्ष के साधन के रूप में ज्ञान, कर्म और भक्ति को महत्व देता है। Sita Kumari, love you ma'am. अरे यह आप लोग का प्यार ही है मेरे दोस्त जो मैं आज यहाँ पर हूँ, ठीक है। आप लोग के प्यार के बिना कुछ भी संभव नहीं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर आने का सिलसिला जारी है। सी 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 सी, गजब, मजा आ गया आज तो, आज मुझे बड़ा मजा आ रहा है, ठीक है, क्योंकि आप सभी लोग का बिल्कुल सही सही आंसर आ रहा है। तो निम्नलिखित में से कौन मोक्ष के साधन के रूप में ज्ञान, कर्म और भक्ति को महत्व देता है? वो हो जाएगा आपका भगवत गीता। अब भगवत गीता की बात करेंगे तो भगवत गीता सभी पुराणों में सबसे सभी पुराणों में सबसे महत्वपूर्ण स्थान जो है वो आपका भगवत गीता का ही है। सबसे महत्वपूर्ण स्थान जो है वो भगवत गीता का ही है। अब भगवत गीता में ऐसा क्या लिखा है कि इससे मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है? तो भगवत गीता में याद कीजिए, महाभारत के टाइम पे भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को महाभारत युद्ध के पहले जो भी उपदेश दिए वो सारे के सारे इस भगवत गीता वाली पुस्तक में आपका लिखी हुई है, वर्णित है। अर्थात आप लिख सकते हैं श्री कृष्ण ने भगवान अर्जुन को कुरुक्षेत्र में, ठीक है, कुरुक्षेत्र में जो भी उपदेश दिया था महाभारत के टाइम पर वो सारे के सारे गीता में वर्णित है। अब पूछेगा मैम ये उपदेश जो दिया था ऐसा क्या उपदेश दे दिया कि इसका एक, एक बड़ा ही महत्वपूर्ण पुस्तक बन गया? तो इस पुस्तक में यह लिखा गया है या उपदेश में यह कहा गया कि मनुष्य जो है, आपने सुना होगा कई बार कि जो मनुष्य कभी मरता नहीं है, ठीक है, मनुष्य कभी मरता नहीं है, आत्मा कभी नहीं मरती है। आत्मा क्या होती है?
आत्मा के सत्य को स्वीकारती है। आत्मा क्या करती है? आत्मा न मरती है न पैदा होती है, ठीक है। ऐसा आपने फिजिक्स में भी पढ़ा होगा, ऐसा एक लॉजिक कि आत्मा न मरती है ना पैदा होती है, यह बस एक प्रकार से एक शरीर को त्याग कर दूसरे शरीर में प्रवेश कर जाती है। मैं शॉर्ट में थोड़ा आपको बताने का प्रयास करूंगी कि भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को यह उपदेश दिया कि तुम युद्ध कर रहे हो तो तुम बुराई के खिलाफ अच्छाई पर विजयी पाने के लिए युद्ध कर रहे हो, और तुम जिस पर युद्ध करके अपना बाण चलाओगे तो वो व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति होगी, ठीक है, क्योंकि उसने गलत कार्य किया है। तुम अपने परिवार पर कुछ भी गलत नहीं कर रहे हो, अर्थात तुम उनको मार नहीं रहे, तुम उनको मोक्ष प्रदान कर रहे हो। अर्थात ना आत्मा मरती है ना पैदा होती है, बस यह एक शरीर को त्याग कर दूसरे शरीर में प्रवेश कर जाती है। जिस प्रकार मनुष्य पुराने वस्त्रों को त्याग कर नए वस्त्र धारण कर लेता है। तो महा ये मैंने थोड़ा सा सारांश आपको बताने का कोशिश किया, I hope आप सभी लोग काफी अच्छे समझे होंगे। तो इसमें भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को यही उपदेश दिया है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा? सी ऑप्शन होगा, भगवत गीता। क्लियर है? ये आपका क्या है? ये मोक्ष। अब बोलेगा मैं मोक्ष क्या होता है? तो मोक्ष मतलब सभी प्रकार के बंधनों से बंधनों से जो मुक्त हो जाता है उसे मोक्ष कहा जाता है, ठीक है। सभी प्रकार के बंधनों से जो लोग मुक्त हो जाते हैं उन्हें मोक्ष कहा जाता है, बोलते हैं मोक्ष की प्राप्ति हो गई, ठीक है। नेक्स्ट अगला देखिएगा, राष्ट्रपति के सिफारिश के बगैर कोई विधेयक जो कर लगाता है, ठीक है, विधायिका में नहीं रखा जा सकता, यह प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? ठीक है, यह प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? क्वेश्चन नंबर दस के बारे में बताएं, क्वेश्चन नंबर दस के बारे में बताएं। वेरी गुड, आंसर आने का सिलसिला जारी है। A A A A, very good, बहुत अच्छा। अनुच्छेद 117 में इसकी बात कही गई है। किसमें कही गई है? अनुच्छेद 117 में इसकी बात कही गई है। और आप सभी जानते होंगे कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 117 किससे संबंधित है? यह जो है वित्त विधेयक, यह वित्त विधेयक से संबंधित है, ठीक है। अब भारतीय संविधान में दो तीन प्रकार के विधेयक आते हैं, ठीक है, मुख्यतः चार प्रकार के: वित्त विधेयक, धन विधेयक, साधारण विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक। तो पहला आपका वित्त विधेयक दिखेगा, दूसरा जो है वो है आपका धन विधेयक, ठीक है, तीसरा क्या है आपका साधारण विधेयक, साधारण विधेयक।
तो वित्त विधेयक की चर्चा भारतीय संविधान के अनुच्छेद 117 में, धन विधेयक की चर्चा अनुच्छेद 110 में किया गया है और साधारण साधारण विधेयक की चर्चा अनुच्छेद 107 में की गई है। अब आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन यहाँ से और पूछे जाते हैं कि राष्ट्रपति महोदय संयुक्त अधिवेशन किस विधेयक पर बुलाते हैं? राष्ट्रपति महोदय किस विधेयक पर कंबाइन रूप से साधारण कंबाइन रूप से अधिवेशन बनाते हैं? तो ये जो आप देख रहे हैं राष्ट्रपति महोदय, राष्ट्रपति महोदय साधारण विधेयक पर, साधारण विधेयक पर, साधारण विधेयक पर संयुक्त अधिवेशन, संयुक्त अधिवेशन बुलाते हैं। ठीक है, तो यहां से एक दो बातें और भी है। ठीक है, चले हम लोग नेक्स्ट। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अच्छा, जो गलत वाला इसको छाट के निकाल दीजिए। सार्वजनिक स्वास्थ्य एवं स्वच्छता राज्य सूची का विषय है, यस बिल्कुल सही है। जनगणना जो है संघ सूची का विषय है, यस बिल्कुल सही है, क्योंकि जनगणना पर नियम और कानून बनाने का अधिकार किसको है? केंद्र सरकार को है। ठीक है, अगला चलेंगे हम लोग। राज्यसभा में सीटों का बंटवारा द्वितीय अनुसूची, क्या यह सही है? जी नहीं दोस्त, राज्यसभा में सीटों का बंटवारा दूसरी अनुसूची नहीं चौथी अनुसूची में है। यही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, आंसर is C option, आपको गलत वाला छाटना था। अगला क्या है? दल बदल विरोध या विधेयक जो आता है या दल बदल के बारे में जो भी प्रावधान है वो दसवीं अनुसूची में, यह भी आपका सही है बिल्कुल। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं कि भारतीय संविधान के बारे में कि कितने अनुसूचियां पहले थी और वर्तमान में कितनी अनुसूचियां हैं। तो अगर हम लोग मूल संविधान की बात करेंगे तो भारतीय संविधान के मूल संविधान में मुख्य रूप से आपकी आठ अनुसूची थी। ठीक है, कितनी अनुसूची थी? आठ अनुसूची थी। वर्तमान में, वर्तमान में चार अनुसूचियों को बढ़ाकर तो इस समय वर्तमान में बारह अनुसूची हो गई है। ठीक है, बारह अनुसूची हो गई है। ठीक है, अब हम लोग पूरे अनुसूची वन से लेके बारह अनुसूचियों की चर्चा करेंगे कि कितने कितने में कितनी अनुसूचियां हैं। चलिए तो यहां से हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहली अनुसूची में, पहली अनुसूची में किसकी चर्चा है?
सभी लोग रिवीजन करते चलेंगे। पहली अनुसूची में किसकी चर्चा है? तो भारत, ठीक है, संघ एवं इनके राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश अर्थात 28 राज्य, वर्तमान भारत में 28 राज्य एवं 8 यूटी केंद्र शासित प्रदेश की चर्चा किसमें है? पहली अनुसूची में है। दूसरी अनुसूची की बात करेंगे, इसमें किसकी चर्चा है? तीसरी अनुसूची और चौथी अनुसूची। ठीक है, अब ऐसे मैं ना लिख के अब सीक्वेंस में मैं नंबरिंग कर दूंगी, ठीक है, ताकि आपको समझ में आ जाए। तो दूसरी अनुसूची में किसकी चर्चा है? दूसरी अनुसूची में विभिन्न प्रकार के पदाधिकारियों के पदाधिकारियों के वेतन, पेंशन एवं भत्ता की चर्चा है। ठीक है, अगला जो है तीसरी अनुसूची में यही जो विभिन्न प्रकार के पदाधिकारी हैं, इनके पदाधिकारियों के शपथ की चर्चा है। जब इनकी नियुक्ति की जाती है या ये नियुक्त होके या नवनिर्वाचित होके आते हैं तो इनकी पदाधिकारियों के शपथ की चर्चा है। अब चौथी की बात करेंगे, चौथी अनुसूची में क्या है? तो चौथी अनुसूची में अभी जस्ट हमने बताया था कि राज्यसभा के प्रतिनिधित्व की चर्चा है। ठीक है, अब आएंगे, मैं ऐसे नंबरिंग कर दे रही हूँ, पांच, छह, सात, आठ। ठीक है, पांचवी अनुसूची में किसकी चर्चा है? तो पूरे देश में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण की चर्चा है। तो लिखिएगा इसमें जो पांचवी अनुसूची में पूरे भारत में अनुसूचित जाति जाति एवं अनुसूचित जनजाति जनजाति के प्रशासन एवं नियंत्रण की चर्चा है। और पांच और छह को आपको साथ करके याद करना। पूरे भारत की जगह यहां पर लिखेंगे पूर्वोत्तर भारत के चार राज्य, पूर्वोत्तर भारत के चार राज्य, पूर्वोत्तर भारत के चार राज्य में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण की रक्षा है। अब पूछेगा कि मैम चार राज्य कौन कौन से हो जाएंगे, तो ये हो जाएंगे आपके असम, त्रिपुरा, मेघालय और मिजोरम।
इन चार राज्यों में अनुसूचित जाति और जनजाति के प्रशासन और नियंत्रण की रक्षा है, चर्चा है। अगला जो आप देख रहे हैं, आपको याद रखना है स से सात और स से सूची। कैसे याद रखना है? स से सात और स से सूची, यानी सातवीं अनुसूची में तीन प्रकार के तीन प्रकार के सूचियों की चर्चा है। अब पूछेगा मैम कौन कौन सी सूची हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका संघ सूची, राज्य सूची और अगला हो जाएगा समवर्ती सूची। अगला आ जाए हम लोग आठवीं अनुसूची में। आठवीं अनुसूची में किसकी चर्चा है? तो भाषाओं की चर्चा है। वर्तमान में आठवीं अनुसूची में कितनी भाषा है? तो बाईस भाषा है। ठीक है, अब हम लोग देखिए, आप इसको स्क्रीनशॉट करते चलेंगे, मैं इसको ऊपर करते चलूंगी। अगला है जो नौवीं अनुसूची। अगला जो है आपका नौवीं अनुसूची, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं। देखिए, इन चारों अनुसूचियों को बाद में संवैधानिक संशोधन के तहत जोड़ा गया, यह मूल संविधान में नहीं था। नौवीं अनुसूची में संपत्ति के अधिग्रहण की चर्चा है और इसको पहला संवैधानिक संशोधन, पहला संवैधानिक संशोधन कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1951 के तहत जोड़ा गया। इसमें किसकी चर्चा है? तो संपत्तियों के संपत्तियों के अधिग्रहण या जमींदारी उन्मूलन कभी-कभी आपको लिख के लिखा हुआ दिखेगा, उसकी चर्चा है। अगला जो आप देख रहे हैं दसवीं अनुसूची, दल बदल, जिसके बारे में आप सभी लोग जानते हैं, अभी लिखा हुआ था, ऑप्शन में भी इसकी चर्चा थी, दल बदल की चर्चा है। और इसको किस संवैधानिक संशोधन के तहत जोड़ा गया? तो बावनवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1985 के तहत, बावनवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1985 के तहत। अगला जो है आपकी ग्यारहवीं अनुसूची, इसमें क्या है? तो इसका पंचायती राज की चर्चा है, पंचायती प्रशासन या राज की चर्चा है। इसको किस संवैधानिक संशोधन के तहत जोड़ा गया? तिहत्तरवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1993 के तहत जोड़ा गया। और यही जो है ग्यारहवीं और बारहवीं को साथ में याद करना है। यहाँ पर क्या है? पंचायती राज और बारहवीं पंचवर्षीय सॉरी बारहवीं अनुसूची में किसकी चर्चा है? शहरी क्षेत्र में स्थानीय स्वशासन की चर्चा है, शहरी क्षेत्र में शहरी क्षेत्र में स्थानीय स्वशासन, स्थानीय स्वशासन की चर्चा है। ये कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हो जाएगा? सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1993। कभी कभी 94 भी आपको दिख सकता है, तो आप परेशान न होंगे, ठीक है। नगर पालिका, आप नगर पालिका लिख लीजिए, क्या दिक्कत है, आप नगर पालिका लिख लेंगे। अब यहाँ से दो तीन बातें आपसे और पूछी जाती है, इनमें विषय सबसे ज्यादा विषय पूछे जाते हैं कि ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं और बारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं। तो ग्यारहवीं अनुसूची में जो है मेरे दोस्त, इसमें जो है उनतीस विषय हैं और बारहवीं अनुसूची में जो है अट्ठारह विषय। I hope ये टॉपिक ही आपका पूरा क्लियर हो गया होगा। हम लोग चलते हैं अपने पिछले क्वेश्चन की तरफ में। हाँ, तो क्वेश्चन नंबर बारह में आ जाएं आप। क्वेश्चन नंबर बारह देखें, लोकसभा के निर्वाचन के लिए नामांकन पत्र, ठीक है, लोकसभा के निर्वाचन के लिए नामांकन पत्र भारत में निवास करने वाले किसी भी व्यक्ति द्वारा दायर किया जा सकता है या जिस निर्वाचन क्षेत्र में निर्वाचन लड़ा जाता है वहां के किसी निवासी द्वारा दाखिल किया जा सकता है या भारत के किसी नागरिक द्वारा जिसका नाम किसी निर्वाचन क्षेत्र की मतदाता सूची में है दाखिल किया जा सकता है या भारत के किसी भी नागरिक द्वारा दाखिल किया जा सकता है। क्या होगा इसका आंसर? तो सुनिएगा, लोकसभा के निर्वाचन के लिए नामांकन पत्र में उसी व्यक्ति को दाखिल किया जा सकता है जिसका मतदाता सूची में नाम हो, ठीक है, जो आप चुनाव देता हो, वोट करता हो, मतदाता सूची में नाम हो, अर्थात निर्वाचन क्षेत्र की मतदाता सूची में है। आंसर क्या हो जाएगा? C option is correct answer. Answer क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब हम लोग बात करेंगे कि जो भी लोकसभा के निर्वाचन की बात हम लोग करेंगे, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि भारतीय संसद में, भारतीय संसद जो है तीन भागों से मिलकर बना है। इसमें एक हो जाएगा आपका लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। इसके तीन भाग हैं, जबकि सदन पूछेगा तो दो ही सदन है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात संसद की चर्चा भारतीय संविधान में अनुच्छेद 79 में किया गया है। राज्यसभा की चर्चा अनुच्छेद 80 में, अनुच्छेद 80 में किया गया है और लोकसभा की चर्चा जो है अनुच्छेद इक्यासी में किया गया है, ठीक है। और राष्ट्रपति महोदय की चर्चा आप सभी लोग जानते हैं, राष्ट्रपति पद की चर्चा अनुच्छेद बावन में किया गया।
अनुच्छेद बावन में किया गया है। क्लियर है? अब हम लोग लोकसभा की बात करेंगे तो लोकसभा में जो चुनाव होती है वो पांच वर्षों पर निर्वाचन करवाया जाता है। लोकसभा में जो चुनाव होती है यह आपका पांच वर्षों में करवाया जाता है। ठीक है, लोकसभा को कौन से किसका सदन बोलते हैं? वयस्कों का सदन, वयस्कों का सदन के नाम से जाना जाता है, या नवयुवकों का सदन, नवयुवकों के सदन के नाम से जानते हैं। ठीक है, नवयुवकों का सदन के नाम से जानते हैं। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला देखिएगा, तटीय मैदानों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? ठीक है, जो आपका गलत है उसको छांट के बताइए। पश्चिमी तटीय मैदान निमज्जित समुद्र तट है, या पूर्वी तटीय मैदान उन्मज्जित समुद्र तट है, पूर्वी तटीय सेल्फ संकरा और समुद्र तट बहुत चौड़ा है, पश्चिमी तटीय मैदान गोवा में सबसे संकरा है। अब आपसे बोल दिया कि कौन वाला गलत है। चलिए फिर से पढ़ना स्टार्ट कीजिए। पश्चिमी तटीय मैदान निमज्जित समुद्र तट है, यह सब बिल्कुल सही है। पूर्वी तटीय मैदान उन्मज्जित समुद्र तट है, जी नहीं, यही आपका क्या है, गलत है। आंसर निकलेगा आपका बी ऑप्शन। आंसर क्या निकलेगा? बी ही ऑप्शन गलत है। पूर्वी तटीय सेल्फ संकरा और समुद्र तट बहुत चौड़ा है, यस बिल्कुल सही है। पश्चिमी तटीय मैदान गोवा में सबसे संकरा है, यस बिल्कुल सही है। हम लोग बात करेंगे पूर्वी तटीय मैदान की, तो पूर्वी तटीय मैदान कहाँ से कहाँ तक कहलाता है? पश्चिम बंगाल से लेके तमिलनाडु तक, और इसकी चौड़ाई जो है औसत चौड़ाई 120 किलोमीटर है। हम लोग बात करेंगे पूर्वी तटीय मैदान, पूर्वी तटीय मैदान कहाँ से कहाँ तक है? पश्चिम बंगाल से लेके, पश्चिम बंगाल से लेके तमिलनाडु तक, और इसकी औसत चौड़ाई, इसकी औसत चौड़ाई जो है 120 किलोमीटर है, 120 किलोमीटर है। पहली बात तो सुनिएगा कि जो आपका पूर्वी तट पर स्थित मैदान है ये पूर्वी तटीय मैदान कहलाते हैं। दूसरा खास बात यहाँ पर क्या है कि इस मैदान में बहुत सारे नदियों का डेल्टा पाया जाता है। इस मैदान में यानी पूर्वी तटीय मैदान में, पूर्वी तटीय मैदान में बहुत सारी, बहुत सारी नदियों का डेल्टा पाया जाता है। अब कौन-कौन सी नदियां हैं उनका नाम भी आप लिख लेंगे। नदियों का डेल्टा पाया जाता है जो कि निम्नवत है। पहली हो जाएगी आपकी महानदी, दूसरी हो जाएगी नर्मदा, तीसरी हो जाएगी कावेरी, और अगला हो जाएगी गोदावरी इत्यादि। बहुत सारी नदी जिसे मुख्य मुख्य मैंने नाम लिख दिया, आप इसको स्क्रीनशॉट करेंगे। ठीक है, गोदावरी सही है, नर्मदा, नर्मदा कावेरी, नर्मदा कावेरी महानदी। एक सेकंड यहाँ पे रुकिएंगे दोस्त, नर्मदा जो है यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पर क्या होगा? कृष्णा, नर्मदा नदी नहीं होगा, कृष्णा नदी होगा। आप इसको सुधार कर लेंगे, कृष्णा नदी, कृष्णा नदी यहाँ पर क्या है? डेल्टा बनाती है। ठीक है, चलिए हम लोग आगे। ओके वेरी गुड। नेक्स्ट, उत्तर बिहार के मैदान को पश्चिम से पूरब दिशा में, पश्चिम से पूरब दिशा में, वेस्ट टू ईस्ट में व्यवस्थित कीजिए। ठीक है, बिहार, उत्तर बिहार के मैदान को पश्चिम से पूरब दिशा में, ठीक, आपको ऐसे सीक्वेंस में सजाना है। ईस्ट इधर वेस्ट हो जाएगा तो इधर से आपको उधर लेके जाना है। तो सबसे पहले मधुबनी अररिया, मधुबनी अररिया, मोतिहारी का मैदान, सहरसा का मैदान, कटिहार का मैदान। तो सबसे पहले पश्चिम में कौन सा मैदान पड़ता है? तो सबसे पहले पश्चिम में जो है वो आपका मोतिहारी का मैदान पड़ता है। ठीक है, सबसे पहले पश्चिम में जो है वो आपका मोतिहारी का मैदान पड़ता है। तो आप सीक्वेंस लिखेंगे, मोतिहारी का मैदान, इसके बाद मोतिहारी के मैदान के बाद क्या पड़ेगा? मधुबनी का मैदान, मधुबनी का मैदान। उसके बाद क्या पड़ेगा? सहरसा का मैदान, सहरसा का मैदान। उसके बाद अगला कौन सा आ जाएगा? अररिया का मैदान, अररिया का मैदान। और सबसे जो लास्ट में आता है, सबसे पूरब में, वो आता है आपका कटिहार, कटिहार का मैदान। ये आपको नक्शा देख के पता चलेगा दोस्त, ठीक है। तो इस प्रकार से आप सीक्वेंस बनेगा। कौन सा सीक्वेंस बना है? सबसे पहले कौन वाला है? मोतिहारी। मोतिहारी तीन नंबर पर है। तीन नंबर पर एकमात्र ऑप्शन है, वो हो जाएगा आपका A option. A option is correct answer, A option is correct answer, A option is correct answer. ठीक है, चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? जो आपका गलत है आप उसको छांट के बताएं।
चलिए आंसर आने का सिलसिला जारी है। वेरी गुड, बहुत अच्छा, बहुत सही, बी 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 बी, ठीक है। चलेंगे हम लोग आगे। तो देखिएगा यहाँ पर क्या है, रेड क्लिफ लाइन भारत और पाकिस्तान के बीच, यस बिल्कुल सही है। डूरंड लाइन भारत और बांग्लादेश, नहीं, यही गलत है। यह अभी वर्तमान में, वर्तमान में अफगा पाकिस्तान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मध्य है। अगला जो है मैकमोहन लाइन भारत और चाइना, बिल्कुल सही है। पाक जलडमरू मध्य भारत और श्रीलंका, यह भी सही है। अब हम लोग डूरंड लाइन की बात करेंगे तो डूरंड लाइन का जो निर्धारण था अठारह सौ तिरानवे में, ध्यान से सुनिएगा, अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में भारत और भारत और अफगानिस्तान के बीच, अफगानिस्तान के बीच निर्धारित किया गया था, ठीक है। लेकिन उसके बाद भारत का 1947 में क्या हो गया, डिवीजन हो गया, यानी वर्तमान में, वर्तमान में डूरंड लाइन, डूरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच है। ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला देखिएगा, निम्न में से कौन सी समितियों का युग्म सही सुमेलित नहीं है? कौन सी समिति है, कौन सी समिति है जो कि सही सुमेलित नहीं है? जल्दी से बताएं। ओके, मालेगांव समिति माइक्रो फाइनेंस, यह बिल्कुल सही है। तारापोर समिति पूंजी खाता परिवर्तनीयता, यह भी समिति है, सही है। राजा चेलैया समिति भारत में कर सुधार, यह भी सही है। नरसिम्हम समिति उर्वरक कंपनियों का विनिवेश, नो, ये गलत है। नरसिम्हम समिति जो बनाई गई थी वो बैंकिंग सेवा में, बैंकिंग सेक्टर में सुधार से, बैंकिंग सेवा में सुधार से बनाई गई थी। और ये जो समितियों के बारे में है, आपके एग्जाम में बहुत क्वेश्चन पूछता है समितियों से संबंधित, ठीक है। आपके जो एग्जाम है उसमें समितियों से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप फटाफट से ये लिखना स्टार्ट करेंगे। लिखिएगा, पहला लिखिएगा मल्होत्रा समिति। सबसे पहले लिखेंगे आप मल्होत्रा समिति, मल्होत्रा समिति यह किससे संबंधित है? यह बीमा क्षेत्र में सुधार से संबंधित है, बीमा क्षेत्र से संबंधित। अगला होगा आबिद हुसैन समिति, आबिद, आबिद हुसैन समिति, ठीक है। अगला लिखेंगे आप मीरा समिति, मीरा सेठ, ये आबिद हुसैन लघु उद्योग से, लघु उद्योग से संबंधित है। मीरा सेठ समिति, ये आपका हथकरघा, ठीक है, हथकरघा या हस्तकरघा, हस्तकरघा उद्योग से संबंधित है। ये आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा हुआ है, आगे ध्यान से सुनेंगे। और कौन कौन समिति है? भगवती समिति पूछा हुआ है, भगवती समिति बेरोजगारी से, ठीक है, और दिनेश गोस्वामी समिति चुनाव सुधार से। लिखेंगे भगवती समिति, भगवती समिति बेरोजगारी से, बेरोजगारी से, और, और एक और समिति का मैंने नाम क्या बोला था? चुनाव सुधार संबंधित है, चुनाव सुधार से संबंधित, ठीक है, गोस्वामी समिति, दिनेश गोस्वामी, दिनेश गोस्वामी समिति। जल्दी जल्दी आप लिख लो इसको फटाफट से, ठीक है, और स्क्रीनशॉट करते चलेंगे। अरे भैया आप पढ़ तो लो, आप कहाँ से हैं और वो कहाँ से हैं, पूछ के कोई फायदा नहीं मिलने वाला है, पढ़ाई पे ध्यान दो, ठीक है, नहीं तो सावधानी हटी और दुर्घटना घटने वाली बात हो जाएगी। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला देखिएगा, सूची वन को सूची टू से मिलान कीजिए और सूचियों में दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर दीजिए। आइए मिलान कर लिया जाए। देखिए सेवेंटी सेवेंटी फाइव प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध 1775 में क्या हुआ था? 1775 में कौन सा युद्ध हुआ था, जल्दी से बताएंगे। 1775 में कौन सा युद्ध हुआ था? तो प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध नहीं, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध। ए का हो जाएगा तीन नंबर, ठीक है, ए का क्या हो जाएगा? तीन नंबर हो जाएगा। 1780 में कौन सा युद्ध हुआ? द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, ये मिल जाएगा आपका, ठीक है, 1780 में द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध। उसके बाद 1824 में कौन सा युद्ध हुआ? तो 1824 में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध हुआ और 1839 में प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध हुआ। तो इस प्रकार से कौन सा मिला? एक का तीन, एक का तीन दो जगह दिख रहा है, बी का चार, सी का एक, सी का एक, एक ही ऑप्शन है, वो हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, वो हो जाएगा आपका C option is correct answer.
C option is correct answer. ठीक है, चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला, दादा भाई नौरोजी द्वारा प्रतिपादित अपवाह सिद्धांत का सही परिभाषा कौन सा है? अपवाह सिद्धांत का सही परिभाषा कौन? कितने बजे से क्लास चल रही है? गुड़िया कुमार जी क्लास दो बजे से चल रही है। नेट प्रॉब्लम हो रहा है तो एक काम कीजिए, आप अपना मोबाइल को ऑफ कर दीजिए और फिर से ऑन कर दीजिए, रीस्टार्ट करके देखिए, बिल्कुल सही हो जाएगा। तो हम लोग बात करेंगे अपवाह सिद्धांत, ड्रेनेज थ्योरी की बात करेंगे। ड्रेनेज थ्योरी की बात करेंगे तो यहाँ पर परिभाषा पढ़ा जाए, देश के संसाधनों का उपयोग ब्रिटेन के हित में किया जा रहा था, यस यह भी सही है। भारत के राष्ट्रीय संपदा का एक भाग अथवा कुल वार्षिक उत्पाद ब्रिटेन को निर्यात कर दिया जाता था, जिसके लिए भारत को कोई वास्तविक प्रतिफल नहीं मिलता था, यह भी सही है। भारत में ब्रिटिश सामान का आयात किया जाता था और देश को दिन प्रतिदिन आधिकारिक गरीब बनाया जा रहा था, यह बिल्कुल सही है। भारत दिन पर दिन गरीब होता जा रहा था, अर्थात यह तीनों ही ऑप्शन सही है। आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, उपरोक्त में से सही, उपरोक्त में से सभी सही है। अब हम लोग ड्रेनेज थ्योरी की बात करेंगे कि इस थ्योरी को दिया किसने और कब दिया गया। तो पहली बात हम लोग बात करेंगे कि जो ड्रेनेज थ्योरी है इसे हम लोग किसका बोलते हैं, अपवाह का सिद्धांत या धन के बहिर्गमन, बहिर्गमन का सिद्धांत, या इसका एक और नाम है आर्थिक दोहन का सिद्धांत, आर्थिक दोहन का सिद्धांत। और दादा भाई नौरोजी ने इस सिद्धांत को अनिष्टों का अनिष्ट कहा, अनिष्टों का अनिष्ट, अनिष्टों का अनिष्ट सिद्धांत किसे कहा जाता है, इसे ही कहा जाता है। अब दादा भाई नौरोजी की बड़ा ही फेमस पुस्तक है जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, उन्नीस सौ एक में आई थी, the poverty, the poverty and un British, un British, un British rule in India, the poverty and un British rule in India. ये दादा भाई नौरोजी की पुस्तक है और इसमें इन्होंने बड़े अच्छे से विस्तारीकरण करके बताया कि कैसे अंग्रेज हमारे देश से कच्चे सामान को ले जा रहे थे और अपने देश में मतलब ब्रिटेन में ले जाके क्या कर रहे थे, हमारे द्वारा बनाए गए या निकाले गए कच्चे सामानों का प्रयोग करके उसे प्रोडक्ट के रूप में लाके भारत में ही बेच रहे थे, जिससे उन्हें दिन पर दिन मुनाफा होता जा रहा था और भारतीय किसान, भारतीय मजदूर वर्ग गरीब का गरीब होता जा रहा था, भारत को कोई मुनाफा नहीं हो रहा था। ये सारे बातों का यहाँ पर एक आपका किताबी भाषा में लिखा हुआ, मैंने इजली भाषा में आपको बता दिया। जैसे सपोज भारत में नील की खेती की जा रही थी, जबरदस्ती नील की खेती की जा रही थी। उस नील को ले जाके वहाँ ब्रिटेन में नील से प्रोडक्ट बना के फिर वहां पर क्या होता था कि उस पर काम किया जाता था या फिर भारत में वापस लाके बड़े बड़े घरों में, शाही खानदानों में उसको बेचा, बेचा जाता था। इस प्रकार से जो भी फायदा या मुनाफा हो रहा था वो ब्रिटेन के खाते में या अंग्रेजों के पास जा रहा था, भारतीयों के पास नहीं आता था। इस कारण से जितने भी भारतीय थे या भारतीय मजदूर वर्ग थे, कृषक वर्ग थे, जितने भी थे वो सारे के सारे दिन पर दिन गरीब होते जा रहे थे और भारत का आर्थिक शोषण होता जा रहा था। ठीक है, चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न महापुरुषों में से कौन भारतीय जागृति का जनक कहलाता है? ये तो आप सभी को पता होगा। भारतीय जागृति का जनक कौन है? तो राजा राम मोहन राय जी थे। ठीक है, राजा राम मोहन राय को बहुत सारे नामों से जाना जाता है। भारतीय पत्रकारिता का जनक, भारतीय पत्रकारिता का जनक, युगदूत, युगदूत, नवदूत, भारतीय पुनर्जागरण का जनक, भारतीय पुनर्जागरण का जनक इत्यादि नामों से इन्हें जाना जाता है। इन्होंने बहुत सारी संस्थाएं गठित की जिनके नाम आपके एग्जाम में प्रायः पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, तो फटाफट से आप क्या कीजिए, उनके गठन किए गए सभाओं के बारे में या संस्थाओं के बारे में लिख लीजिए। सबसे पहले जो इन्होंने गठित की थी 1815 में, 1815 में आत्मीय सभा, आत्मीय सभा का गठन किया था इन्होंने। उसके जस्ट दो साल के बाद आते हैं 1817 में। 1817 में इन्होंने एक कॉलेज का स्थापना किया था जिसे हिंदू कॉलेज के नाम से जाना जाता है। इन किस नाम से जाना जाता है? हिंदू कॉलेज, हिंदू कॉलेज के नाम से जाना जाता है। अगला इन्होंने वेदांत कॉलेज, अगला इन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना किया। और अगला इन्होंने क्या किया था? ब्रह्म समाज का, ब्रह्म समाज की स्थापना किया था। ये बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ है। ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में की गई, जबकि वेदांत कॉलेज की स्थापना 1825 ईस्वी में की गई। अब यहाँ से दो तीन बातें, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दिया था? तो राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि, राजा की उपाधि अकबर द्वितीय ने दिया था, अकबर द्वितीय ने दिया था। ठीक है, इन्हें भारतीय सुधार का जाग, भारतीय सुधार का जनक के नाम से भी जानते हैं, भारतीय सुधार का जनक के नाम से भी जानते हैं। बहुत सारे नाम हैं, ठीक है, मैंने कुछ कुछ आपको लिख दिए हैं। थोड़ा फास्ट करें, और कितना फास्ट करूं दोस्त, अब वंदे भारत एक्सप्रेस बन जाऊं क्या? <laughs> चलूं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला देखिएगा, 1919 में पंजाब में हुए अत्याचारों से अपने विरोध के प्रतीक के रूप में किस विख्याता व्यक्ति ने ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रदान किए गए नाइटहुड की उपाधि को वापस लौटा दिया? याद कीजिए वो सबसे भारत के लिए सबसे बुरा दिन जब आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। जलियांवाला बाग हत्याकांड, अब ये हुआ था आपका बैसाखी के दिन, बैसाखी के दिन तेरह अप्रैल, तेरह अप्रैल 1919 को। अब ये जलियांवाला बाग में ये लोग इकट्ठित, इकट्ठा हुए क्यों थे? तो याद कीजिए उन्नीस को उन, 1919 में रॉलेट एक्ट आया। रॉलेट एक्ट, मॉर्ले मिंटो सुधार जो भी हम लोगों ने बात किया था उसी में यह आया था रॉलेट एक्ट, जिसे महात्मा गांधी ने काला कानून की संज्ञा दी थी। ठीक है, काला कानून की संज्ञा दी थी। इस कानून को काला कानून इसलिए कहा गया क्योंकि इस कानून के तहत संदेह के आधार पर किसी को भी गिरफ्तार करके उसे सजा दी जा रही थी। इसी के विरोध में पूरे भारतीयों में उग्र विवाद हो गया और पूरे भारतीयों ने जुलूस निकालना शुरू कर दिया, आंदोलन निकालना शुरू कर दिया इसके विरोध में। और याद कीजिए 13 अप्रैल 1919 को बैसाखी वाले दिन सभी लोग जलियांवाला बाग में इकट्ठा हुए थे आपस में मीटिंग करने के लिए, और वहां पर घुसने का केवल एकमात्र रास्ता था, उस रास्ते को घेर लिया गया और ब्रिटिश सेना, सेना के द्वारा इतनी सारी गोलियां दागी गई, इतनी सारी गोली दागी गई कि उसमें से एक भी व्यक्ति बच नहीं पाया। और गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? यहाँ पे दो क्वेश्चन पूछता है, जनरल, जनरल ओ डायर और जनरल आर डायर। तो गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? तो गोली चलाने का आदेश आर डायर ने, गोली चलाया किसने था? तो ओ डायर ने। ठीक है, ये आपके एग्जाम में पूछा जाता है। चलेंगे नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म मुख्यतः क्या था? आंसर बताया कि नहीं मैंने उसका, जरा देखो तो। हाँ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? नाइटहुड की उपाधि को किसने लौटा दिया है? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। आंसर क्या हो जाएगा? गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर। आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। ब्रिटिश महारानी के द्वारा इनको नाइटहुड की उपाधि दिया गया था। आंसर क्या हो जाएगा? C option. नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएंगे।
अगला देखेंगे, पूर्व वैदिक आर्यों का प्रमुखता धर्म क्या था? तो प्रमुखता धर्म था क्या कि ये प्रकृति पूजा और यज्ञ ज्यादा करते थे। आंसर हो जाएगा C option is correct answer. ये प्रकृति पूजा और यज्ञ ज्यादा करते थे। अब हम लोग बात करेंगे पूर्व वैदिक युग या ऋग वैदिक काल की बात करेंगे, तो ये लोग बहुदेववाद में विश्वास करते थे। बहुदेववाद मतलब बहुत सारे देवताओं की पूजा करते थे, ठीक है। और इनके टाइम में सबसे महत्वपूर्ण जो देवता हुआ करते थे वो होते थे इंद्र देवता, ठीक है। जो सबसे महत्वपूर्ण देवता थे इंद्र देवता थे। और ऋग्वेद में इंद्र देवता को ढाई सौ सूक्त समर्पित है, ढाई सौ सूक्त समर्पित है। आपके एग्जाम में पूछता है सूक्तों की संख्या, तो ऋग्वेद में इंद्र को ढाई सौ सूक्त समर्पित है। दो सौ सूक्त जो है वो आपको अग्नि को समर्पित है, अग्नि को देवता को, अग्नि देवता को दो सौ सूक्त समर्पित है। उसके बाद पूछता है वरुण देवता को, वरुण देवता को कितने सूक्त समर्पित है? वरुण को जो है तीस सूक्त, वरुण देवता को जो है तीस सूक्त, तीस सूक्त समर्पित है। अब यहाँ से दो तीन बात और, यहाँ पर एक सोम रस होता था, सोम से सोम रस हुआ करता था। उसके बाद गायत्री मंत्र, गायत्री मंत्र की बात करेंगे तो ऋग्वेद में गायत्री मंत्र की चर्चा है। अब पूछता है किस मंडल में गायत्री मंत्र की चर्चा है? तीसरे मंडल में गायत्री मंत्र की चर्चा है। और यह गायत्री मंत्र किस देवता को समर्पित है? सविता को समर्पित है, अर्थात सूर्य देवता को समर्पित है। और यह जो मंत्र है, यह जो मंत्र है, इस मंत्र को बनाया किसने? इस मंत्र को ऋषि विश्वामित्र ने तैयार किया था, ऋषि विश्वामित्र ने तैयार किया था। इतने सारे क्वेश्चन के बारे में आपको जानकारी मिल रही है। फटाफट से आप लोग लाइक का बटन जरूर प्रेस करते रहेंगे, ठीक है। यूं ही नहीं जाना है दोस्तों, लाइक का बटन जरूर प्रेस करेंगे अगर आपको क्लास अच्छा लग रहा हो तो, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन, आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार मठ कहाँ स्थित हैं? तो भारत की चारों दिशाओं में शंकराचार्य ने चार मठों का स्थापना किया, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, चार मठों की स्थापना किया। तो कौन कौन सा? जोशी मठ, द्वारका, पुरी और श्रृंगेरी, ये चारों जो हैं चार मठों की स्थापना किसने किया? शंकराचार्य ने किया था। अब भारत के किस किस राज्य में कौन कौन सा है, तो आप क्या कर लीजिए, ऐसे करके लिख लीजिए। श्रृंगेरी जो है ये आपका दक्षिण भारत में है, श्रृंगेरी जो है आपका दक्षिण भारत में है। यह जो है आपका उत्तर भारत में। जोशी मठ आपका बद्रीनाथ, वही उत्तराखंड। द्वारका सभी लोग को पता होगा, द्वारका कहाँ हो जाएगा? पश्चिम भारत में, ठीक है। द्वारका कहाँ हो जाएगा? पश्चिम भारत में। और जो आपका पूरी जगन्नाथपुरी देख रहे हैं, ये आपका हो जाएगा पूर्व भारत में या पूरब भारत में। तो भारत की चार दिशाओं में चार मठों की इन्होंने स्थापना किया। अब शंकराचार्य के बारे में हम लोग जानेंगे कि इन्होंने ज्ञानवाद का समर्थन किया और मायावाद का खंडन किया। शंकराचार्य ने ज्ञानवाद का ज्ञानवाद का समर्थन किया और मायावाद का खंडन किया, मायावाद का खंडन किया। आगे बात करते हैं, इन्होंने किस मत का प्रतिपादन किया था? इन्होंने अद्वैत मत, अद्वैत मत का, अद्वैत मत का प्रतिपादन किया। कभी-कभी आपके एग्जाम में इनके माता-पिता का भी नाम पूछ सकता है, अगर आपकी इच्छा है। नाइट में कब क्लास चलता है मैम? नाइट में मेरा क्लास नहीं चलता सोनाली पटेल जी, डेढ़ घंटे क्लास जी के जी ऐसा, जब तक क्लास के सारे क्वेश्चन खत्म ना हो जाए। फिफ्टी क्वेश्चन चलते हैं, ठीक है, फिफ्टी क्वेश्चन में जितने भी सारे क्वेश्चन है वो सारे के सारे डिस्कशन ना हो जाए तब तक आपकी क्लास चलते रहेंगे, ठीक है। चलेंगे आगे। तो हम लोग बात करते हैं आदि गुरु शंकराचार्य की। शंकराचार्य का जन्म केरल में हुआ था और कब हुआ था? तो सात सौ अट्ठासी ईस्वी में इनका जो जन्म हुआ था। इनका जन्म केरल में, केरल में सात सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ और इनकी मृत्यु, इनकी मृत्यु आठ सौ बीस ईस्वी में हुई। इनके माता-पिता का नाम पूछता है तो आप वो भी लिख लेंगे, ठीक है। इनके माता-पिता का नाम शायद ही कभी एग्जाम में पूछ ले। टाइम बता दीजिए क्लास का टाइम। मेरा क्लास का टाइमिंग दोस्त दो बजे, ठीक है, Saturday Sunday, only Saturday Sunday दो बजे यूट्यूब पे आता है, ठीक है। तो इनके माता का नाम अर्यम्बा था और पिता का नाम शिवगुरु भट्ट था। इनके माता का नाम अर्याम्बा, अर्याम्बा और पिता का नाम शिवगुरु था, शिवगुरु भट्ट, ठीक है। तो ये आप लिख लेंगे, स्क्रीनशॉट करते हुए चलेंगे। फिर हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला, अगला बताए, केंद्र एवं राज्यों के बीच वैधानिक शक्तियों का बंटवारा दिया हुआ है किस अनुसूची में? अभी जस्ट मैंने अनुसूचियों की बात की थी, बारह के बारह अनुसूचियों की चर्चा अभी जस्ट हमने किया है। आप बताएं, ये क्वेश्चन मैं ना बताऊंगी, ये क्वेश्चन का आंसर आप बताएंगे। किस अनुसूची में केंद्र एवं राज्यों के बीच वैधानिक शक्तियों का बंटवारा किया गया है? जल्दी से बताएं क्वेश्चन नंबर तेईस का आंसर। वेरी गुड, बहुत अच्छा धर्मेंद्र धर्मवीर कुमार जी, वेरी गुड। सातवीं अनुसूची में जो है केंद्र एवं राज्यों के बीच वैधानिक बंटवारा जो है सूचियों के माध्यम से किया गया है, सूचियों के माध्यम से किया गया है। और अभी जस्ट हमने बताया था इसमें तीन प्रकार की सूचियां हैं। एक है आपका संघ सूची, दूसरा क्या था आपका राज्य सूची, और तीसरा क्या था समवर्ती सूची।
ठीक है, समवर्ती सूची, संघ सूची पर कानून बनाने का अधिकार संघ को है, अर्थात संसद को। संघ का मतलब संसद या केंद्र सरकार को। ठीक है, राज्य सूची पर कानून बनाने का अधिकार राज्य सरकार को है और समवर्ती सूची पर कानून बनाने का अधिकार संघ सरकार और राज्य सरकार दोनों को है। लेकिन आपातकालीन स्थिति में या इमरजेंसी में संघ के यानी केंद्र सरकार के दिए गए निर्णयों को ज्यादा मान्यता दी जाएगी। आपके एग्जाम में एक और क्वेश्चन पूछता है, वो पूछता है आपका अवशिष्ट सूची। एक स्पेशल से आता है आपका अवशिष्ट सूची। अवशिष्ट सूची, हालांकि ये सूचियों में गिनती नहीं आती है, लेकिन ये अलग से आती है आपकी अवशिष्ट सूची। इसमें विषयों की संख्या कितनी है अभी तक ये अज्ञात है, इसके बारे में अभी कोई खास डिस्कस नहीं किया गया है। चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यह निश्चय करने का अधिकार कि कौन सी जाति अनुसूचित मानी जाएगी निम्न में से किसको प्राप्त है। कौन सी जाति को अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति मानी जाएगी, यह अधिकार किसको दिया गया है? तो यह अधिकार देखिएगा भारत के राष्ट्रपति महोदय को दिया गया है अनुच्छेद अनुच्छेद 58 के तहत, अनुच्छेद अंठावन के तहत जो है, सॉरी अनुच्छेद 58 नहीं, राष्ट्रपति महोदय को यह दिया गया है कि कौन सी जाति अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति मानी जाएगी। अब हम लोग बात करेंगे कि यह जो अधिकार है ये किसको दिया गया है, तो यह जो अधिकार है राष्ट्रपति महोदय को दिया गया है। और सबसे पहली बात, अगर कोई राज्य, अगर कोई क्षेत्र, अगर कोई क्षेत्र अनुसूचित अनुसूचित क्षेत्र घोषित हो गया है, ठीक है, अनुसूचित क्षेत्र घोषित कर दिया गया है, तो इस क्षेत्र में सीमा विस्तार, सीमा विस्तार अर्थात सीमा को घटाने या बढ़ाने का भी अधिकार किसको है? राष्ट्रपति महोदय को है। किसकी सिफारिश पर? तो राज्यपाल के, राज्यपाल के सलाह पर, राज्यपाल के सलाह पर ये करेंगे। उसके बाद इसका नाम रखना, नाम रखना या नाम परिवर्तित करना, नाम परिवर्तित करना, ये सारी की सारी जो भी कार्य हैं ये किनको है? तो ये राष्ट्रपति महोदय को है। ठीक है, चले हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ठीक है, अगर आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा है कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के बारे में बताइए, तो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की चर्चा भारतीय संविधान के अनुच्छेद 338 में, राष्ट्रीय अनुसूचित, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की चर्चा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25, निम्नलिखित को उत्तर से दक्षिण दिशा में, उत्तर से दक्षिण दिशा में व्यवस्थित कीजिए और सही विकल्प चुनिए। जास्कर श्रेणी, लद्दाख श्रेणी, माउंट काराकोरम, माउंट एवरेस्ट। मैं आपको एक इमेज बना के दे रही हूँ, आप उसे खुद निकाल लेंगे आंसर। चलिए ठीक है, ये आपका भारत का नॉर्थ का नक्शा है और एक दो तीन चार पाँच छः सीक्वेंस से आप क्या कीजिए, उत्तर से दक्षिण और दक्षिण से उत्तर आप खुद से समझ, खुद से सजाना सीख लेंगे। देखिएगा, ये है काराकोरम श्रेणी, काराकोरम श्रेणी फर्स्ट नंबर, ठीक है। ये है आपका लद्दाख श्रेणी, ये है आपका जास्कर, जास्कर श्रेणी दो तीन, ये है आपका पीर पंजाल चार, ये है आपका धौलाधर पांच, और जो सबसे आखिरी में लास्ट है ये है आपकी शिवालिक श्रेणी, शिवालिक श्रेणी। ये हो गया छह, ये है आपका नॉर्थ और ये हो जाएगा साउथ। अब आपसे उत्तर से दक्षिण या दक्षिण से उत्तर कुछ भी पूछे आप सजा लीजिए, ठीक है। तो क्या होगा आंसर? आपको बोला उत्तर से दक्षिण, तो उत्तर से दक्षिण में सबसे पहले कौन आ रहा है? काराकोरम है, काराकोरम नहीं है। लद्दाख है, लद्दाख, लद्दाख श्रेणी है इसमें, लद्दाख है, यस लद्दाख भी है, ठीक है, दो नंबर। उसके बाद कौन सा दिख रहा है? लद्दाख के बाद कौन सा दिख रहा है जल्दी से बताएंगे। तो आपका हो जाएगा काराकोरम, यस काराकोरम भी यहाँ पर आपको दिख रहा है। तो ये जाएगा तीन दो तीन दो एक ही चार, ये हो जाएगा आपका C option is correct answer. Karakoram है, लद्दाख दिख गया, ठीक है, एक जास्कर दिख गया और एक आपका एवरेस्ट दिख गया, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आंसर सी ऑप्शन। अगला देखिएगा, भारत और बिहार की जनसंख्या पिरामिड है। अब बोलेगा मैम जनसंख्या की जनसंख्या पिरामिड क्या होता है? तो जनसंख्या पिरामिड से भारत के या किसी भी राज्य के, भारत के जनसंख्या, भारत की जनसंख्या और लिंग और लिंग और उम्र का, उम्र का, लिंग और उम्र का जनसंख्या, लिंग एवं उम्र का चित्रण करने के लिए या दर्शाने के लिए किया जाता है। ठीक है, तो बिहार और भारत की जनसंख्या पिरामिड के बारे में बोल रहा है, तो क्या हो जाएगा, तो ये जो आपका होगा नीचे की ओर मध्य में उभार वाला होगा और नीचे क्या होगा, भारी होगा। आंसर हो जाएगा A option correct, A option सही हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखेंगे। गंगा नदी प्रणाली की निम्नलिखित में से कौन सी सहायक नदी है? गंगा नदी का सहायक नदी सही सुमेलित, अच्छा सही सुमेलित जो है नदी मिलाने का स्थान कौन सा सही? अलकनंदा और पिंडार नहीं, ये गलत है। अलकनंदा और मंदाकिनी यह भी गलत है। अलकनंदा और धौली गंगा, अलकनंदा और जो धौली गंगा है यह क्या होगा, यही आपका सही होगा, जो कि विष्णु प्रयाग में जाके मिलता है। ये C option is correct answer. ठीक है, अलकनंदा और गंगा जो नंद प्रयाग है नहीं, ये गलत हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं शुरू से। आंसर हो गया आपका सी ऑप्शन। अलकनंदा और पिंडार नदी जहां पर मिलती है उसे क्या बोलते हैं, उसे कर्णप्रयाग के नाम से जाना जाता है, कर्णप्रयाग। अलकनंदा और मंदाकिनी ज्यादा जहां जाके मिलती है उसे बोलते हैं रुद्रप्रयाग। ठीक है, अगला जो आप देख रहे हैं अलकनंदा और गंगा को नंद प्रयाग बोलते हैं, नहीं अलकनंदा और ध्यान से सुनेंगे नंदाकिनी, अलकनंदा और नंदाकिनी नदी के मिलने को क्या बोलेंगे, नंद प्रयाग, नंदाकिनी नदी। अब यहाँ पे दो तीन बात है देवप्रयाग के बारे में सुन लीजिए। भगीरथी और अलकनंदा, भगीरथी और अलकनंदा जहां मिलती है उसे क्या बोलते हैं, देवप्रयाग। सबसे ज्यादा बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है तो यहीं से पूछा है, सबसे ज्यादा बार ये क्वेश्चन पूछा है। एक और लिख लीजिएगा आप, विष्णु प्रयाग में धौली गंगा और विष्णु गंगा, विष्णु प्रयाग में धौली गंगा और विष्णु गंगा। ठीक है, ये स्क्रीनशॉट कर लेंगे। चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन तीस नंबर, अगला है किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में भारत का पहला मानव दुग्ध बैंक स्थित हुआ? भारत का पहला मानव मिल्क बैंक कहाँ स्थित हुआ है, जल्दी से बताएंगे। राधे राधे मैम, बिल्कुल राधे राधे। दिल्ली की धरती से आपको प्रणाम कुंदन कुमार जी, पटना की धरती से आपको आशीर्वाद। ठीक है, चलेंगे हम लोग। एक क्वेश्चन लिख रहे हैं, मैम मनार्दन पंडित, माउंट एवरेस्ट नहीं होगा। होगा दोस्त, माउंट एवरेस्ट जो है शिवालिक का हिस्सा है, ठीक है, शिवालिक के अंतर्गत ही आपका माउंट एवरेस्ट आता है। हम लोग क्या बात कर रहे हैं, किस केंद्र शासित प्रदेश में भारत का पहला मानव दुग्ध बैंक स्थापित हुआ है? तो कहाँ मानव का पहला दुग्ध बैंक स्थापित हुआ? तो 1989 में महाराष्ट्र में। कहाँ हुआ? D option is correct answer, 1989 में महाराष्ट्र में। और बिहार का पहला मिल्क बैंक, बिहार का पहला मिल्क बैंक पीएमसीएच में, पीएमसीएच पटना में, ठीक है। नेक्स्ट, अगला, वह कौन सी जगह थी जहां अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन? ये तो हिट क्वेश्चन है, एग्जाम में तो पूछेगा ही पूछेगा, जिस भी एग्जाम में जाइए वो पूछेगा ही पूछेगा। अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन कहाँ हुआ? तो ये आपका लखनऊ में हुआ। आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन हो जाएगा, स्वामी सहजानंद सरस्वती के, स्वामी सहजानंद, सहजानंद सरस्वती के सफल प्रयास से, सफल प्रयास से अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन हुआ। कहाँ हुआ? लखनऊ में हुआ, ठीक है। कब हुआ यह मेरे दोस्त? तो यह अप्रैल 1936 में हुआ, अप्रैल 1936 में हुआ। फंसाने वाला क्वेश्चन क्या पूछेगा, इसके अध्यक्ष कौन है और इसके महासचिव कौन है, ठीक है। तो इसके जो अध्यक्ष हैं ये तो हो जाएंगे स्वामी सहजानंद ही हो जाएंगे, स्वामी सहजानंद हो जाएंगे। जबकि इसके जो महासचिव हैं ये फंसा देगा, तो इसके जो महासचिव हो जाएंगे एनजी रंगा हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे? एनजी रंगा। कौन हो जाएंगे? एनजी रंगा। अब बिहार में पूछेगा तो 1928 में पहली बार किसान सभा का आयोजन हुआ। कब हुआ? 1928 में किसान सभा, ठीक है, बिहार में हुआ। नेक्स्ट, अगला, निम्न में से किस आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी सर्वाधिक मानी जाती है? किस आंदोलन में सर्वाधिक महिलाओं की भागीदारी मानी जाती है? नमक सत्याग्रह, आंसर बी ऑप्शन। नमक सत्याग्रह में महिलाओं की भागीदारी सर्वाधिक मानी जाती है। कहाँ? गुजरात के, गुजरात के वरसाड़, वरसाड़ वाले हिस्से में, वरसाड़ वाले हिस्से में।
तो हम लोग क्या बात कर रहे हैं, गुजरात के वलसाड वाले जिले में इसका हुआ, ठीक है। और इस, इसका जो नेतृत्व कर रहे थे नमक आंदोलन का गुजरात के हिस्से में सरोजनी नायडू कर रही थी, सरोजनी नायडू कर रही थी महिलाओं को लेकर, महिलाओं का नेतृत्व कौन? सरोजनी नायडू। अब हम लोग बात करेंगे नमक सत्याग्रह। नमक सत्याग्रह की शुरुआत, नमक सत्याग्रह की शुरुआत 12 मार्च 1930 से लेकर 6 अप्रैल, 6 अप्रैल 1930 तक चला, ठीक है। गांधी जी ने साबरमती, साबरमती, साबरमती से दांडी तक की यात्रा को किया और दांडी पहुंचकर उन्होंने नमक कानून बनाया, नमक बनाया, भारतीयों का अपना नमक बनाया। इस समय गांधी जी ने, गांधी जी के साथ 78 अनुयायी साथ में थे, 78 अनुयायी साथ में थे। आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा एकमात्र अंग्रेज पत्रकार कौन से थे, तो वेब मिलर, वेब मिलर। अब अंग्रेज में कौन है, तो अंग्रेज में आपके अमेरिका पत्रकार थे, अमेरिकी पत्रकार वेब मिलर, विदेशी पत्रकार। अंग्रेजी पत्रकार का मतलब क्या होगा, विदेशी पत्रकार। एक विदेशी भी थे, ये कहाँ थे, अमेरिकी थे, ठीक है, अमेरिकी थे। अब सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के नमक सत्याग्रह को किससे तुलना किया है, तो हम लोग बात करेंगे यहाँ पे सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के साबरमती से दांडी के नमक मार्च को नेपोलियन के, नेपोलियन की यात्रा से किया है। अब नेपोलियन की एल्बा से पेरिस तक की यात्रा से कंपेरिजन किया है। सुभाष चंद्र बोस ने कहा तुलना करके कि गांधी जी का जो ये मार्च था ये नेपोलियन के, नेपोलियन के एल्बा से पेरिस तक, एल्बा से पेरिस तक के मार्च से तुलना किया, ठीक है, एल्बा के पेरिस के मार्च तक। वेब मिलर, वेरी गुड, बहुत अच्छा, एनजी रंगा। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला आ जाए, निम्न में से कौन सा सदस्य के रूप में सरकारिया आयोग से नहीं जुड़े हुए थे? जस्टिस एस आर सरकारिया यही इसके हेड थे, अध्यक्ष थे, ठीक है, ये तो थे। शिवरामन ये नहीं थे, ये शिवरामन समिति के अध्यक्ष थे। आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन। ओ वी अलग सेन ये अन्य सदस्य थे और एस आर सेन यह भी क्या थे, अन्य सदस्य थे। अब सरकारिया आयोग की हम लोग बात करेंगे। सरकारिया आयोग का गठन उन्नीस सौ तिरासी में किया गया और इसने अपना रिपोर्ट पांच साल के बाद उन्नीस सौ अट्ठासी में रिपोर्ट सौंपा।
ठीक है, 1988 में क्या किया, अपना रिपोर्ट सौंपा। ठीक है, चलेंगे अब बात करेंगे कि सरकारिया आयोग का संबंध किससे है या किस मुद्दे से है, तो केंद्र राज्य में संबंधों के सुधार से क्या है, सरकारिया आयोग संबंधित है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट, भारत के किन स्थानों पर सर्दियों में वर्षा होती है? ये तो सभी को पता होगा। भारत के किस स्थानों पर सर्दियों में वर्षा होती है? तो तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पंजाब और हरियाणा। ये क्या हो जाएगा? C option is correct answer. Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Punjab और हरियाणा। ध्यान से सुनेंगे, ये लौटती हुई मानसून से वर्षा करती है। ठीक है, भारत में अभी शरद ऋतु चल रही है, अक्टूबर नवंबर का मंथ, अक्टूबर नवंबर दिसंबर का मंथ चल रहा है, तो लौटती हुई मानसून से, लौटती हुई लौटती हुई मानसून से ये वर्षा कराती है। लौटते हुई मानसून कहने का मतलब क्या हुआ? लौटते हुई मानसून कहने का मतलब हुआ नॉर्थ ईस्ट मानसून। क्या हो जाएगा? North east, north east monsoon. अब बोलेगा मैम नॉर्थ ईस्ट मानसून का मतलब उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व मानसून, उत्तर पूर्व मानसून से अभी वर्तमान में दक्षिण भारत में वर्षा हो रही होगी। भारत में सर्वाधिक वर्षा किससे होती है? तो दक्षिण पूर्व मानसून से, दक्षिण पूर्व मानसून से भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है। आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन और पूछता है कि जो मानसून शब्द है, मानसून शब्द को किसने दिया? तो हिप्पालस ने, हिप्पालस ने मानसून शब्द को दिया। ठीक है, ये भी आप ध्यान रखेंगे, आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक भारत आयामों का आधार है। मतलब राष्ट्रीय जो आपका राष्ट्रीय बहुआयामी जो गरीबी सूचकांक अर्थात जो पावर्टी इंडेक्स है वो किन किन बेसिस पर जारी किया जाता है, यानी जो गरीबी इंडेक्स जो रैंकिंग होती है वो किस किस बेसिस पर जारी किया जाता है। स्वास्थ्य का स्तर, यस ये बिल्कुल सही है, इस पर जारी किया जाता है। शिक्षा का स्तर, यस इस पे भी जारी किया जाता है। जीवन का स्तर, यस लिविंग स्टैंडर्ड जिसको बोलते हैं, standard of living, level of education, level of health. ठीक है, इन तीनों पर जो है आपका भारत में गरीबी सूचकांक जारी किया जाता है। आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, एक से अधिक। आंसर क्या हो जाएगा? एक से अधिक। तीनों ही आपका इन तीन मुद्दों पर होता है आपके भारत में गरीबी सूचकांक जारी की जाती है। अब पूछेगा मैम इस पे कैसे होगा कि तो भारत में लोगों का जीवन स्तर कैसा है, कम सस्ता कपड़ा पहन रहा, महंगा पहन रहा, पहन ही नहीं रहा है, फटा पहन रहा है, इस प्रकार से कपड़ों पे देखा जाता है। या फिर किस प्रकार के घर में वो रह रहा है, उसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, कम से कम वो ग्रेजुएट हुआ है कि नहीं हुआ है, टेक्निकल में हुआ है या सिंपल हुआ है, या फिर नाम का बस हो गया। ये सारे एजुकेशन सारे देख के यहाँ पे भारत में हॉस्पिटल में क्या क्या सुविधाएं हैं, सरकारी हॉस्पिटल में क्या क्या सुविधाएं हैं, ये सारी चीजों का एक इंडेक्स बना के इस पर क्या होता है, गरीबी सूचकांक निकाला जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, D option is correct answer. Next, अगला, प्राचीन नगर तक्षशिला को किन के बीच स्थित था? प्राचीन नगर तक्षशिला किन दो नदियों के बीच स्थित था? तो प्राचीन नगर तक्षशिला जो है वो आपका सिंधु और झेलम दो नदियों के बीच स्थित था। Answer A option. वर्तमान में तक्षशिला कहाँ है? पाकिस्तान में है। और ये जो तक्षशिला है इसको कब बनवाया गया था? राजा तक्ष के द्वारा। ध्यान से सुनेंगे, सातवीं अथा संभवतः कंफर्मेशन इसका नहीं दिया गया किसी बुक में। राजा तक्ष के द्वारा संभवतः सातवीं और आठवीं शताब्दी में इसका निर्माण कराया गया था। इस विश्वविद्यालय की सबसे खास बात क्या है, तो इस विश्वविद्यालय से चाणक्य पढ़ के बाहर निकले थे। चाणक्य की शिक्षा यहीं से हुई थी और कुछ समय तक यहाँ पर वे शिक्षक भी रह चुके हैं। ठीक है, यहाँ पर वो शिक्षक भी रह चुके हैं, यहीं से उन्होंने शिक्षा भी लिया था। उसके बाद जो है बिंबिसार का जो राजवैद्य था जीवक, बिंबिसार का बिंबिसार का राजवैद्य राजवैद्य जीवक, जीवक की भी शिक्षा दीक्षा जो है यहीं से हुई थी। और ध्यान से सुनेंगे, एक और चंद्रगुप्त मौर्य, सबसे महत्वपूर्ण शासक की बात करेंगे, चंद्रगुप्त मौर्य की भी शिक्षा यहीं से हुई थी। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य की भी शिक्षा तक्षशिला से ही हुई थी। पहले यह भारत में था, आफ्टर डिवीजन यह पाकिस्तान में चला गया। नेक्स्ट, मुगल सम्राट जहांगीर ने किसे इंग्लिश खान की उपाधि दी? यह क्वेश्चन भी मैंने आपको बहुत बार बताया है। ठीक है, कि भारत में किस शासनकाल में या किसके शासनकाल के दौरान भारत में आ, क्या बोलते हैं विलियम हॉकिंस आया था, यह भी क्वेश्चन पूछता है। तो मुगल सम्राट जहांगीर के काल में विलियम हॉकिंस आया था, किस लिए आया था? तो व्यापारिक छूट के लिए, व्यापार करने के लिए यह भारत आया था। और जैसे ही यह भारत आया, इसने फारसी भाषा में फारसी भाषा में जहांगीर से काफी अच्छा कन्वर्सेशन किया और जहांगीर खुश हुआ। बोला जहांगीर खुश हुआ, मांगो क्या मांगते हो? तो इसने क्या किया, व्यापारिक छूट मांगा। तो बोला नहीं, व्यापारिक छूट नहीं दूंगा, मैं तुम्हें क्या दूंगा, मैं तुम्हें इंग्लिश खान की उपाधि दूंगा। ठीक है, तो ये जब आया था तो ये 1608 में भारत आया। ठीक है, यानी सूरत में आया था। उसके बाद सोलह सौ सोलह सौ नौ में सोलह सौ नौ में यह कहाँ आया, आगरा आया।
ठीक है, आगरा यानी जहांगीर के दरबार में आया और जहांगीर इसकी विद्वता से प्रसन्न होकर इसको क्या किया, इंग्लिश खान, इंग्लिश खान की उपाधि दे दी, यानी फिरंगी खान की उपाधि दे दी और साथ ही साथ इसको जो है 400 मनसब का भी प्रदान किया। 400 मनसब एक प्रकार का पोस्ट हुआ करता था, 400 मनसब नियुक्त किया। क्लियर है, ध्यान से ध्यान रखेंगे। अगला जो है 1615 ईस्वी में सर थॉमस रो आया। सर थॉमस रो जहांगीर के काल में ही आया था और इसको जहांगीर ने क्या किया था, व्यापारिक छूट दे दिया था। ठीक है, तो इस प्रकार से आप ये भी याद रखेंगे, ये भी याद रखेंगे डेट के साथ साथ। ठीक है, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन, कौन सा सही सुमेलित नहीं है? अनुकूलन गैप रिपोर्ट, जर्मन वॉच, गलत, यही गलत है। ये आपका ये रिपोर्ट कौन जारी करती है? यूएनईपी। ठीक है, अगला क्या है? विश्व निवेश रिपोर्ट यूएन अनकार्ड, ये सही है। परमाणु प्रौद्योगिकी समीक्षा आईएईए, यह भी सही है। World of work report ILO, यह भी सही है। जो गलत है आंसर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अरे क्या हुआ भाई, आप लोग उधर बात करोगे इधर कौन देखेगा? यही टाइम है दोस्तों, पढ़ाई कर लो, ठीक है, नहीं तो फिर लेनी का देनी हो जाएगा। देख रहे हो ना, बिहार शिक्षक भर्ती में क्या हुआ है, शिक्षक भर्ती ही पकड़ के उसको ब्याह कर दिया गया। आप लोग को तो कोई पूछो नहीं रहा होगा, तो ब्याह करना है ना, क्या देख रहे हैं, बेरोजगारों की कोई पूछ नहीं होती है। नेक्स्ट, पकड़ पकड़ के लोग ब्याह कर रहे हैं। अगला, भारत की आकस्मिक निधि का संरक्षक कौन होता है? भारत की जो आकस्मिक निधि होती है उसका संरक्षक कौन होता है? वित्त मंत्रालय, राष्ट्रपति, नीति आयोग की सीईओ या प्रधानमंत्री? तो भारत में आकस्मिक निधि का संरक्षण होते हैं राष्ट्रपति महोदय। Answer B option is correct answer. ठीक है, अब हम लोग बात करेंगे कि राष्ट्रपति महोदय को यह अधिकार कहाँ दिए गए हैं। तो राष्ट्रपति महोदय को यह अधिकार अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के तहत, अनुच्छेद दो सौ सड़सठ के तहत दिए गए हैं। दो सौ सड़सठ में यह कहा गया है कि संसद जो है, संसद आकस्मिक निधि, आकस्मिक निधि का गठन करेगी और इसमें जो इसके संरक्षक होंगे वो राष्ट्रपति महोदय होंगे, लेकिन इसमें से धन निकालने के लिए संसद की अनुमति लेना आवश्यक नहीं है। ठीक है, संसद की अनुमति लेना आवश्यक नहीं है। क्लियर है? चले हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब खत्म होने वाला है दोस्त, मात्र दस क्वेश्चन बचे हुए हैं। सिंधु और गंगा नदी प्रणाली के बीच कौन सा जल विभाजक शहर है? तो अंबाला कैंट, याद आ रहा है, A option is correct answer. Sindhu नदी कहाँ से निकलती है? सिंधु नदी मानसरोवर के, ठीक है, तिब्बत में, तिब्बत में मानसरोवर के बोखर चू, बोखर चू हिमानी से निकलती है। और गंगा सभी को पता है गंगोत्री हिमनद से निकलती है। नेक्स्ट अगला आ जाएंगे बिहार विधानसभा के, काफी अच्छा इस बार एग्जाम में लड़ने वाला है ये क्वेश्चन। बिहार विधानसभा के प्रथम उपाध्यक्ष का नाम पूछ रहा है। हल्का सा नजर हटी और सब्जी पूरी बट जाएगा दोस्त, ठीक है, ध्यान देना यहाँ पे। <laughs> बिहार विधानसभा के पहले जो है उप-, प्रथम उप-, अ, उपाध्यक्ष का नाम पूछ रहा है, तो प्रथम उपाध्यक्ष बने थे वो बने थे आपके अब्दुल बारी। कब बने थे? 1937 में। आंसर बी ऑप्शन, ये 1937 से लेके 39 में बने थे। अब हम लोग बात करेंगे कि पहले तो ये बने थे अब्दुल बारी, दूसरे कौन बने थे? तो श्री देवी शरण सिंह। ये जो आपको दिख रहे हैं ऑप्शन ए में, ये सेकंड उपाध्यक्ष है, ठीक है। और आपको जो सी ऑप्शन में दिख रहे हैं श्री राम दयालु सिंह, ये पहले अध्यक्ष हैं। ये पहले क्या है? अध्यक्ष हैं। कंफ्यूज नहीं होंगे। यहाँ पर पहला जो आपसे पूछा है ये उपाध्यक्ष पूछा है अब्दुल बारी, ठीक है। और पहला जो अध्यक्ष थे राम दयालु सिंह थे, और जो दूसरे उपाध्यक्ष, ये पहला उपाध्यक्ष ये देवशरण सिंह जो होंगे दूसरे उपाध्यक्ष होंगे, ठीक है। चले हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला, क्रांतिकारी संगठन आजाद दस्ता का गठन किसके द्वारा किया गया? तो यह जयप्रकाश नारायण के द्वारा किया गया। याद कीजिए भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इनको गिरफ्तार कर लिया गया था जयप्रकाश नारायण जी को, और इनको जेल में बंद कर दिया गया था, ठीक है। इन्होंने क्या किया? जेल से भाग गए। इन्होंने क्या किया? जेल से भाग गए। भाग के कहाँ गए? नेपाल। भाग के अपने सहयोगियों के साथ ये नेपाल भाग गए और नेपाल के जंगल में इन्होंने एक नया संगठन शुरू किया जिसका नाम था आजाद दस्ता, ठीक है। और इसी जंगल में ही प्रशिक्षण शुरू हुआ था। कब? 1942 के आसपास में। यह भी आप ध्यान रखेंगे। बोलिए ना मैम, सोनाली पटेल जी क्या पूछ रही हैं? सोनाली पटेल जी पूछिए, जो पूछना चाहती हैं पूछ लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्र बिमस्टेक संगठन का सदस्य नहीं है? बताइए, बिमस्टेक संगठन का सदस्य नहीं है, कौन सा राष्ट्र है जो बिमस्टेक संगठन का सदस्य नहीं है? देखिए जो आपके क्वेश्चन में दिख रहा है बिमस्टेक, पहले इसका नाम था बिस्टेक, ठीक है। पहले जब ये गठित हुआ तो इसका नाम था बिस्टेक, उसके बाद इसमें म्यांमार शामिल हो गया। अब म्यांमार शामिल होने के बाद इसका नाम बिमस्टेक कर दिया गया।
डेली स्टडी करवाती है मैम। देखिए दोस्त, डेली स्टडी आपका bihar SSC स्पेशल बैच चल रहा है, उसमें मैं आपकी क्लासेस ले रही हूँ। लेकिन ये जो यूट्यूब वाली क्लासेस है ये ओनली आपका सैटरडे एंड संडे, सैटरडे और संडे ये केवल आपकी क्लासेस चलती हैं। ये दोपहर में दो बजे प्रारंभ होती हैं, दो बजे से लेके शाम के सात बजे तक चलती हैं। इसी बीच में आपको जो है रीजनिंग, ठीक है, रीजनिंग, जीएस, साइंस, ठीक है, और मैथ्स के डिस्कशन कराए जाते हैं। तो इसमें मेरा टाइमिंग कभी दो बजे कभी तीन बजे रहता है। तो आज मुझे टाइमिंग मिली थी दो बजे, तो मैं दो बजे आ गई, ठीक है। चले हम लोग आ तो हम लोग किसकी बात करते हैं, बिमस्टेक संगठन की बात कर रहे थे। तो बिमस्टेक संगठन में कौन नहीं है, मालदीव नहीं है, ठीक है, मालदीव नहीं है, आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। तो हमने अभी बोला कि बिमस्टेक की बात करेंगे, तो बिमस्टेक की स्थापना कब हुई थी, 6 जून 1997 में हुई थी। उस समय इसमें म्यांमार नहीं था, तो उस समय इसका नाम था बिस्टेक, ठीक है, बिस्टेक। उसके बाद इसमें क्या हो गया, म्यांमार शामिल हो गया, ठीक है, म्यांमार इसमें शामिल हो गया दिसंबर, दिसंबर संतानवे, उन्नीस सौ संतानवे में, तो इसका नाम परिवर्तित हो गया बिमस्टेक, ठीक है। और ये बंगाल की खाड़ी में अवस्थित जितने भी सारे देश हैं उन सारे देशों का एक समूह है, ठीक है। चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक। अगला क्वेश्चन, एक जिला एक उत्पाद, ठीक है, one district and one product, one district one product केंद्रीय मंत्रालय द्वारा प्रारंभ किया गया। किस मंत्रालय के द्वारा? ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा प्रारंभ किया गया था। लेकिन अगर यहीं पर आपसे किसी स्टेट का नाम पूछ दे, ठीक है, किसी स्टेट का नाम पूछ दे, one district one product ODOP, ठीक है, ओडीओपी जो है किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया था? तो ये 2018 में उत्तर प्रदेश के द्वारा, उत्तर प्रदेश के द्वारा वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट की शुरुआत की गई। नेक्स्ट, अगला, कुना निम्न में से किस देश की मुद्रा था, अब नहीं है, ध्यान से सुनेंगे, अब नहीं है। किस देश की मुद्रा थी? तो क्रोएशिया की मुद्रा कुना थी। वर्तमान में, वर्तमान में एक जनवरी, एक जनवरी 2023 से क्रोएशिया ने, क्या हो रहा है हो, ये तो भाग कहाँ जा रहा है, क्रोएशिया, क्रोएशिया ने अपनी मुद्रा के रूप में यूरो को अपना लिया, ठीक है। और ऐसा यूरो को अपनाने वाला ये बीसवां कंट्री बन गया, ठीक है, बीसवां कंट्री बन गया। ये भी आपके एग्जाम में पूछ सकता है। क्रोएशिया यूरो को अपनाने वाला बीसवां कंट्री, पहले इसकी जो मुद्रा थी वो कूना हुआ करती थी। क्लियर है। नेक्स्ट, अगला देखेंगे, भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी वर्किंग ग्रुप की सौवीं बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? ये क्वेश्चन को आप बड़ा ध्यान से पढ़ना, पहले ही ऑप्शन में आपको नई दिल्ली दिख रहा है जो कि गलत आंसर है, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मेरे दोस्त वाराणसी। इसका आंसर क्या होगा? वाराणसी होगा। अब पूछेगा मैम वाराणसी कैसे होगा? यस, वाराणसी में इसकी सौवीं बैठक हुई थी और इसमें मुख्य कृषि वैज्ञानिकों की बैठक आयोजन हुई थी। इसमें मुख्य कृषि वैज्ञानिकों की कृषि वैज्ञानिकों की बैठक आयोजित हुई थी। और ये कहाँ आयोजित हुआ था सौवीं बैठक? ये आपका वाराणसी में हुआ था। Answer B option, Uttar Pradesh के वाराणसी में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे अगला, किस भारतीय को हाल ही में टाइम्स हंड्रेड पोल का विजेता चुना गया है? किस भारतीय को हाल में हंड्रेड पोल का विजेता चुना गया है? शाहरुख खान को, ठीक है। Answer D option is correct answer. Next current affair के क्वेश्चन चल रहे हैं दोस्त। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ की बात हो रही है। आईएमएफ ने वित्तीय संकट से जूझ रहे श्रीलंका को कितने बिलियन डॉलर का बेल आउट पैकेज दिया है? तो ये आपका तीन बिलियन डॉलर का बेल आउट पैकेज दिया है। अब हम लोग आईएमएफ की बात करेंगे तो आईएमएफ की स्थापना कब हुई जल्दी से बताएंगे। आईएमएफ की स्थापना जो है आपका द्वितीय विश्व युद्ध के पश्चात 1945 को हुई। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर जो है वो आपका वॉशिंगटन डीसी में है। और इसके वर्तमान में हेड कौन है? तो क्रिस्टलिना जॉर्जियोवा, क्रिस्टलिना जॉर्जियोवा, ये भी आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट, अगला देखिएगा, आईसीसी पुरस्कार 2022 में किसे वर्ष का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार क्रिकेटर का पुरस्कार मिला है? ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर भी आपको कंफ्यूजन होगा, सूर्य कुमार यादव लगाए कि बाबर आजम लगाए। तो पहली बात आप ध्यान रखेंगे, जो लिखा है सर्वश्रेष्ठ पुरुष क्रिकेटर का अवार्ड, तो <coughs> यहाँ पर आपका हो जाएगा 2022 की बात कर रहा है तो आंसर हो जाएगा बाबर आजम, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? बाबर आजम। लेकिन कहीं कहीं आप ध्यान से सुनेंगे तो आपको सूर्य कुमार यादव भी मिलेगा। तो बाबर आजम को जो है क्रिकेट ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है, क्रिकेट ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है। तो इसमें आप कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है, आप चेक कर लेना उसको एक बार फिर से। पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का टाइटल किस टीम ने जीता है? पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का टाइटल किस टीम ने जीता है? तो इसको जो है जर्मनी ने जीता है। और किसको हरा के जीता है? तो बेल्जियम को हरा कर जीता है। और यह जो है, ये जो हॉकी विश्व कप कहाँ हुआ? तो भारत के उड़ीसा में हुआ था, ठीक है, उड़ीसा के भुवनेश्वर में कलिंगा <coughs> कलिंगा स्टेडियम में यह हुआ था, ठीक है। चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस किनकी जयंती पर मनाया जाता है? अगर आपने मेरी कल वाली क्लास देखी होगी, सैटरडे वाली जो लास्ट क्लास थी, तो उससे आपको ये जानकारी मिल गई होगी। पराक्रम दिवस जो है सुभाष चंद्र बोस के हैप्पी बर्थडे पर मनाया जाता है, अर्थात तेईस जनवरी को सुभाष चंद्र बोस का हैप्पी बर्थडे है, यानी C option is correct answer. Bhimrao Ambedkar ji का बर्थडे कब है? आप लोग सत्तू खाते हैं उस दिन, याद आ रहा है? ठीक है, चौदह अप्रैल को, ठीक है, चौदह अप्रैल को भीमराव अंबेडकर जयंती मनाते हैं। एपीजे अब्दुल कलाम जी का बर्थडे होता है पंद्रह अक्टूबर को, और उसी दिन विश्व छात्र दिवस, यानी कि जन्म दिवस वाले दिन विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है। और यह कब मनाया जाता है? पच्चीस अक्टूबर को, ठीक है। चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और आज के सेट का यह आखिरी और जबरदस्त क्वेश्चन, सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाले पहली महिला अधिकारी कौन है? यह आपके एग्जाम में पूछा हुआ है और आगे भी पूछेगा। सियाचिन में सक्रिय रूप से तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी है captain Shiva Chauhan. Answer D option. अब यहाँ से एक क्वेश्चन आप और लिख लेंगे कि लद्दाख में, ठीक है, एक क्वेश्चन और लिख लेंगे कि लद्दाख में तैनात हो, लद्दाख की सेना में तैनात होने वाली कौन पहली महिला है? तो लद्दाख में सेना में तैनात होने वाली पहली महिला है गीता राणा। गीता राणा, राणा से मुझे एक ही नाम याद आता है, युद्ध कहाँ तक डाला जाए, द्वंद्व कहाँ तक पाला जाए, तू राणा का वंशज प्यारे, फेंक जहां तक भाला जाए। याद आ रहा नीरज चोपड़ा। तो मुझे राणा के नाम से बस यही दो शायरी याद आती है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट डिस्कशन यानी सैटरडे को। अभी आप लोग कहीं नहीं जाएंगे, बने रहेंगे। अभी मैथ वाले सर आएंगे, वो आपका जबरदस्त तरीके से डिस्कशन कराएंगे। मेरी तरफ से आज के लिए अलविदा, सभी को बाय बाय और जय हिंद।
चलिए बताए कि पहला क्वेश्चन बोला गया है कि ए और बी की वर्तमान आयु उन्नीस और इक्कीस है। आठ वर्ष पहले उनकी आयु क्रमशः पंद्रह तथा सत्रह था। यदि सी की वर्तमान आयु ए की वर्तमान आयु से पांच वर्ष कम है तो सी की आयु कितना है? बोला गया है, सुनोगे, ए और बी की एज दिया गया है प्रेजेंट में, पंद्रह और सत्रह दिया गया है और बोला गया आठ वर्ष पहले, आठ वर्ष पहले इनकी आयु का अनुपात ये अभी प्रेजेंट में दिया गया, ये उम्र क्या दिया गया उन्नीस और इक्कीस, और आठ वर्ष के बाद, आठ वर्ष पहले उनकी आयु का अनुपात पंद्रह अनुपात सत्रह था, आठ वर्ष पहले पंद्रह अनुपात सत्रह था, ठीक है। सुनने का प्रयास करोगे। अब देखिए आप, ये आठ वर्ष पहले ये कितना था, ये कितने का अंतर, डिफरेंस कितना आ रहा है, तो सर जी डिफरेंस आ रहा है चार का, इधर से कितने का आ रहा है चार का डिफरेंस, और यहां से प्रेजेंट से माइनस आठ तो आठ का अंतर, तो आठ चार बराबर में आठ साल, तो एक बराबर में दो साल। तो बोला गया है पहले एक ही निकालिए, एक ही वर्तमान में कितना उन्नीस, तो उन्नीस बराबर उन्नीस दूनी अड़तीस, और जो सी है ना, सी इसी ए से पांच वर्ष कम है, तो कितना हो जाएगा सी बत्तीस वर्ष का हो जाएगा। अगर अगर अड़तीस में से अड़तीस में से पांच घटाओगे तो ये तैतीस वर्ष का हो जाएगा। कितना का हो जाएगा तैतीस वर्ष का हो जाएगा, तैतीस वर्ष का हो जाएगा। इसे बताने का प्रयास करेंगे। बोला जब एक व्यक्ति 10 किलोमीटर पर घंटा की चाल से अपनी गति से कार्यालय जाता है तो उसे 20 मिनट की देरी होती है। जब वह 15 किलोमीटर पर घंटा की चाल से जाता है तो उसे 5 मिनट की देरी होती है। उस कार्यालय आ, मतलब उसके कार्यालय और घर के बीच की दूरी ज्ञात करें। एक बार 10 किलोमीटर पर घंटा से गया तो 20 मिनट का देरी हुआ, दूसरे बार गया कितना से गया तो 15 किलोमीटर पर घंटा से गया तो 5 मिनट का देरी हुआ। तो दोनों में समय का अंतर कितना हुआ 20 और 5, 15 का अंतर आया, 15 का अंतर डिफरेंस आया। तो दूरी बराबर में तो दोनों चाल की गुना 10 गुना 10 गुना 15, दोनों चाल की गुना दोनों चाल की अंतर 5 है, और समय का अंतर, समय का अंतर 15 है, और घंटा में बनाने के लिए 60 से भाग देंगे, ठीक है। ये 15 चौका 60, ये 5 दिया 15, ये हो गया, ये कटेगा दो बार में, ये 5, 5 दिया 15, पंद्रह बटा दो का मतलब हो गया साढ़े सात किलोमीटर उसके घर से ऑफिस की दूरी था, जो है कार्यालय का दूरी था साढ़े सात किलोमीटर। बोला गया दो धनात्मक संख्या का लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक, उनका गुणनफल 36 है, तो दोनों संख्या का अंतर 5 है, तो संख्या ज्ञात करें। तो देखोगे एक ही वो संख्या यहाँ आ रहा है, ये 9 और 4, 9 चौके 36 और अंतर 5, ये बी वाला, ठीक है, दोनों का गुणनफल ये हो जाएगा।
बोला गया किसी संख्या के तीन बटा पांच के एक बटा चार का दो बटा पांचवा हिस्सा पंद्रह के बराबर है, संख्या का आधा कितना होगा? एक्स का तीन बटा सात, एक बटा चार, दो बटा पांच किसके बराबर है? पंद्रह के बराबर है। ये कटेगा, अगर अगर कटेगा दो बार में, ये कटेगा पांच बार में, तो ये पांच दूनी दस, ठीक है, और सात पते पैंतीस, तीन सौ पचास पूरी संख्या। बोला इसका आधा बताओ, इसका आधा बताओगे तो कितना हो जाएगा? एक सात दूनी चौदह, एक सौ पचहत्तर। इसकी आधा कितना हो जाएगा? एक सौ पचहत्तर। इसकी आधा कितना हो जाएगा? एक सौ पचहत्तर। ये बताओगे, इसकी मान बताना है। तो नीचे से सॉल्व करते, इसको सॉल्व करके चार दूनी आठ और एक नौ, और ये चार ऊपर चला जाएगा तो जाएगा तीन प्लस नौ, ये हो जाएगा तीन प्लस चार बटा चार दूनी आठ और एक नौ। अब इसको सॉल्व करोगे, इसको सॉल्व करोगे नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस और चार कितना हो जाएगा? इकतीस। सुनोगे ये क्या हो जाएगा? इकतीस बटा नौ, नौ चला जाएगा यहाँ पे, इकतीस बटा नौ हो गया, नौ चला जाएगा ऊपर, तो एक प्लस नौ बटा इकतीस, इसको सॉल्व करोगे नौ और एक, नौ इकतीस और नौ, चालीस बटा इकतीस, ये इकतीस ऊपर चला जाएगा पांच के पास में, तो चार माइनस पांच के पास जाएगा तो पांच पांच तीन पंद्रह और बटा में चालीस, इसको सॉल्व करेंगे चार चौके सोलह, एक सौ साठ में से एक सौ पचपन जाएगा और बटा में चालीस, पांच बटा चालीस, ये कटेगा तो एक बटा आठ होगा, एक बटा आठ होगा, डी नंबर एक बटा आठ होगा, एक बटा आठ होगा। बोला गया बीस व्यक्ति की औसत आय चार हजार है और दूसरे बोला गया है पच्चीस व्यक्तियों का औसत आय पच्चीस सौ है, तो पूरे समूह का औसत आय, ये दोनों का योगफल पहले कर लोगे, पूरे समूह का योगफल आप निकाल लोगे, उसके बाद भाग दे सकते हो, यह तो आप क्या करो, हाँ ये भी कर सकते हो कि सबको मिलाओगे, अपने मन से भी डाटा मानकर बना सकते हो, इसके आसपास पहले कर लो, बेसिक से ही कर लो, जीरो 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 बीस चौके अस्सी, अस्सी हजार, ठीक है, टोटल योगफल ये दोनों गुना करोगे छह सौ पच्चीस हो जाएगा, पे डबल जीरो, सभी को जोड़ोगे जोड़ोगे जीरो जीरो ये हो जाएगा, ठीक है, ये हो जाएगा आठ सौ चौदह, इतना हो गया। और टोटल संख्या कितना हो गया? बीस और पच्चीस, पैंतालीस। ये कटता है तो काट दीजिए, पांच से काटोगे ये हो जाएगा चार दो छः, ये पाँच चार नौ तीन, अगर पांच से काटोगे तो नौ बार में ये हो जाएगा, पांच से काटोगे तो चार पंचे पाँच दूनी दस, आठ पंचे चालीस, पचे पच्चीस, जीरो जीरो, तीन से भी कटेगा तीन हो जाएगा, ये कटेगा नौ तिया सत्ताईस, पाँच तिया पंद्रह, डबल जीरो, फिर तीन से काटोगे तीन, तीन तिया नौ, और तीन एक ही तीन, छः तिया अठारह, छः तिया अठारह दशमलव ये चलते रहेगा।
ए नंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए नंबर हो जाएगा, ए हो जाएगा। लगा एक खुदरा विक्रेता अपनी सभी सामानों के मूल्य क्रय मूल्य से 50% अधिक अंकित करता है और अंकित मूल्य पर 25% के छूट प्रदान करता है। उसे लगता है कि उसे उसे फिर भी 25% का लाभ होगा। इस विक्रय मूल्य पे होने वाले वास्तविक लाभ ज्ञात करें। ये गलत बात है। 50% अधिक अंकित किया, 25% छोड़ दिया, उसको लग रहा है 25% का लाभ होगा, नहीं, ऐसा नहीं होगा। आप क्या कर सकते हो, तो ये सक्सेसिव लगा सकते हो, 50% अधिक अंकित किया, ठीक है, और 25 छोड़ दिया, माइनस में 50 गुना 25 और बटा में 100, ठीक है, ये हो जाएगा। 50 में से 25 जाएगा, 25 हो जाएगा, ठीक है, और माइनस में ये अगर अगर इसी करते हो तो जीरो से जीरो कटेगा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, बारह पॉइंट पच्चीस में से साढ़े बारह जाएगा तो साढ़े बारह परसेंट का लाभ होगा, पच्चीस का नहीं लाभ होगा, साढ़े बारह परसेंट का। डी हो जाएगा आपका आंसर, डी हो जाएगा आपका आंसर। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। ये बताएंगे, बोला गया एक सेना अध्यक्ष अपने चालीस हजार एक सौ पच्चीस सैनिकों के एक वर्ग आकृति के रूप में पंक्तियों और स्तंभों में व्यवस्थित करना चाहता है। उन्हें व्यवस्थित करने के बाद उसने पाया कि उसमें से कुछ सैनिक बच गए और शेष बचे सैनिकों की संख्या, जब भी बोला जाए वर्गाकार के रूप में करे तो एक ऐसी संख्या ये पूर्ण वर्ग होना चाहिए। तो पूर्ण वर्ग कौन सा होगा? तो पूर्ण वर्ग आपका चालीस हजार होता है, ठीक है, चालीस हजार किसका? तो दो सौ का होता है, ये वाला हो जाएगा, ठीक है। सुनोगे तो ये 125 आपका शेष बच रहा है, तो यही 125 होगा, शेष बचेगा 125 होगा, यही शेष। वर्गमूल निकाल देंगे, आपको पता चल जाएगा क्या होगा। 125 को साइड कर देंगे, यही आपका पूर्ण वर्ग है। इसका, इसको आप देखिए सॉल्व करके बताइए इसका आंसर क्या होगा, गुना भाग का आंसर क्या होगा। छह पूर्णांक दो बटा तीन, इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, प्लस माइनस ये बहुत इजी रहता है। इसका बताएंगे, बोला यदि इतना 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 और इतना का सम आ, आ, मतलब समानुपात में है। समानुपात का मतलब होता है ये अनुपात जो इसके साथ रिलेशन बनाएगा वही अनुपात इसका अनुपात इसके साथ होगा। तो समानुपात को सॉल्व करें, इसको इससे गुना, इसको इससे गुना, तो गुना करोगे, इसको इससे गुना करोगे तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ठीक है, माइनस में एक्स, ये हो जाएगा प्लस में बारह एक्स और माइनस में बारह, बराबर में ये दोनों गुना होगा तो एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव एक्स और इधर से चार एक्स प्लस में चार पंचे बीस, ये दोनों बराबर, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, ठीक है।
अब देखोगे यहाँ पे पाँच चार नौ एक्स हो जाएगा, इधर से हो जाएगा ग्यारह एक्स, ठीक है, ये उधर जाएगा तो ग्यारह में से अगर नौ इधर लेके आओगे तो नौ घट जाएगा, तो नौ दो ग्यारह, दो एक्स हो जाएगा, और ये माइनस वाले उधर जाएगा तो बीस और बारह कितना हो जाएगा बत्तीस, ये कटेगा तो एक्स बराबर में सोलह हो गया, तो एक्स का मान सोलह आ गया। बोला है कि x और x minus सात के बीच अंतर मध्य समानुपात, तो मध्य समानुपात root under A B, A का मान कितना रूट सोलह है, और सोलह में से सात घटाओगे तो कितना हो जाएगा नौ, तो ये हो जाएगा सोलह नंबर चौवालीस से कितना हो जाएगा बारह, आंसर ए नंबर हो जाएगा। बोला गया एक निश्चित राशि साढ़े बारह परसेंट प्रति वर्ष की साधारण ब्याज पर दो पूर्णांक एक बटा दो वर्षों में बयालीस सौ हो जाती है। यदि तीन पूर्णांक तीन बटा पांच वर्षों के लिए साढ़े सात परसेंट प्रति वर्ष की दर से उसी राशि पे साधारण ब्याज क्या होगा? तो साधारण ब्याज बोला गया इतना रुपया हो जाते थे, मिश्रधन की बात बोला गया कितना साढ़े बारह परसेंट का फ्रैक्शन मान एक बटा आठ होता है, और ये दो दूनी चार और एक पांच बटा दो, समय और दर को गुना करेंगे पांच बटा दो, ठीक है, ये हो जाएगा पांच और आठ दूनी सोलह, ठीक है, ये हो गया दो दूनी चार, ये हो जाएगा दो दूनी चार और एक पांच, पांच बटा दो, ठीक है। तो ये मूलधन होता है, नीचे वाला मूलधन होता है, ये एसआई बना है, एसआई बना, इसको इसमें जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा पी का इक्कीस बटा सोलह मूलधन अमाउंट, और अमाउंट बना कितना बयालीस सौ रुपया, अमाउंट का तुलना अमाउंट से, ये काटोगे दो बार में तो सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस सौ रुपया मूलधन हो गया। आ, इसी का बोला जा रहा है कि साधारण ब्याज निकालना बत्तीस सौ का कितने, तो साढ़े सात परसेंट की दर है, तो साढ़े सात परसेंट का फ्रैक्शन मान होता है सात दूनी चौदह एक पंद्रह बटा पंद्रह बटा दो सौ, ठीक है, ये कटेगा तो ये पांच से काटोगे तीन बार में, ये पांच से काटोगे मतलब तीन बटा चालीस होता है, और वहां से उसको सॉल्व करो पांच तीन पंद्रह, पंद्रह और तीन, पांच तीन पंद्रह, पंद्रह तीन कितना होता है अठारह, अठारह बटा हो जाएगा पांच। ये अगर कोई कटता है तो काट दो, नौ होगा, ये बीस होगा, बीस पंचे सौ, ये कितना हो जाएगा तो नौ तिया सत्ताईस और बीस पंचे सौ, यही बनेगा सत्ताईस बटा सौ, इससे ये कट जाएगा बत्तीस गुना सात दूनी चौदह, इकाई अंक चार, एक ही को इकाई अंक आपका आठ सौ ये वाला है। देखिए तो एक बार सेवेंटी नाइन का ये बताओगे, बोला गया 277 मीटर लंबी एक ट्रेन 60 किलोमीटर पर घंटा के चाल से चल रही है, यदि किसी पुल को पार करने में उसे 45 सेकंड लगता है तो पुल की लंबाई ज्ञात कर। देखोगे सत्ता दो सौ सतहत्तर मीटर लंबी ट्रेन है और 60 किलोमीटर पर घंटा से चल रही है। एक बात बताओगे, जब ट्रेन पार करेगी किसी पुल को तो अपने लंबाई के साथ साथ में दूसरे की लंबाई को भी पार करना होगा, ठीक है। तो दूरी बराबर में, दूरी बराबर में क्या होगा, दूरी बराबर चाल गुना समय। चाल क्या है, 60 किलोमीटर पांच बटा अठारह से गुना करेंगे और ये 45 सेकंड तक पार होते रही। यह छोटी अठारह, ये हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह पचे पचहत्तर और जीरो, सात सौ पचास मीटर की दूरी तय किया गया है। और यहां से जो है ट्रेन की लंबाई था दो सौ सतहत्तर, दो सौ सत्तर घटा देंगे तो तीन, ठीक है, और ये सात हो जाएगा और उसके बाद जो है छह में से दो जाएगा चार सौ तिहत्तर, डी नंबर हो जाएगा आपका आंसर। बोला वह छोटी से छोटी धनात्मक संख्या ज्ञात करो जो इतना में से घटाने पर प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग हो। बोला गया है फिफ्टी नाइन सेवेंटी, इसमें से घटाने पूर्ण वर्ग हो, वर्गमूल निकाल लीजिए, ये सतसत्ती उनचास, कितना बच रहा है दस, ये सात सात चौदह, ठीक है। अब यहाँ पे आप उतारोगे, क्या रखोगे ताकि ये कट जाए, बताओगे किससे हम गुना कर दे, तो चौदह पंचे सत्तर, चौसत्ती अंठानवे, चौदह सत्ती अंठानवे, सात रखोगे तो सत्ती उनचास, ठीक है, अंठानवे अंठानवे और चार एक सौ दो घटाओगे ये एक आ जाएगा, छह में से दो जाएगा चार हो जाएगा। क्या घटाना होगा इकतालीस, ये जो शेष बच रहा है इकतालीस को घटा देंगे तो हम पूर्ण वर्ग हमारा हो जाएगा। क्या घटाना होगा, इकतालीस को घटाना होगा तो हमारा पूर्ण वर्ग हो जाएगा। चलिए बताएंगे अगला कमेंट्स का। बोला गया तीन क्रमागत चौराहे पर लगी यातायात बत, बत्तियां दिया गया है, क्रमशः प्रत्येक 35 सेकंड, 42 सेकंड, 90 सेकंड के बाद जो है बदलती है। यदि ये बत्तियां जो है आठ बजे बदली हो तो एक साथ जलाई जाती है, तो पुनः कितने समय के बाद ये साथ बदलेगी। तो अगर इस टाइप का क्वेश्चन रहे तो क्या करते हैं, एलसीएम निकाल लेते हैं। क्या करते हैं, एलसीएम निकाल लेते हैं। तो निकालोगे पैंतीस, बयालीस नब्बे का एलसीएम। आप क्या करोगे तो क्या कॉमन ले लोगे, ले लो कोई सात कॉमन ले लो, सात कॉमन लेंगे पाँच हो जाएगा, छः सत्ती बयालीस नब्बे, ये पाँच का कोई काम नहीं, नब्बे आ चुका, ये छः का कोई काम नहीं, नौ सत्ती तिरसठ, छः सौ तीस सेकेंड, तो छः सौ तीस सेकेंड मतलब कितना हो जाएगा, इसको अगर हम भाग देते हैं साठ से तो दस कितना बार में जाएगा देखोगे, साठ से अगर भाग दोगे ठीक है तो एक जीरो दस मिनट, ठीक है दस मिनट तीस सेकंड आएगा। अरे 630 सेकंड कितना मिनट होता, दस मिनट होता, 600 सेकंड आता था दस मिनट होता, और 30 सेकंड एक्स्ट्रा कर दिए तो 10 मिनट 30 सेकंड के बाद फिर पुनः वो बन ये हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला बताएंगे। बोला चावल की एक किस्म के मूल्य में 20 परसेंट की वृद्धि होती है। एक आदमी को 630 रुपया में उसे उसी किस्म के चावल की तीन किलोग्राम कम मात्रा मिल मिली जितना उसे पुराने मूल्य पर मिलता था। ठीक है, चावल की उस किस्म का पुराना मूल्य ज्ञात करें, मतलब पुराना मूल्य ज्ञात करना है। 630 रुपया में उसे तीन किलोग्राम चावल कम मिलता है जब 20 परसेंट की वृद्धि होती है। चावल मानिए पहले 100 का मिल रहा था, आज 120 का मिलेगा, तो बताओगे फिर पैसा तो आप बढ़ाए नहीं हो, तो चावल कम मिला कितने का, 20 का चावल कम मिले कहां से, 120 से काटोगे तो कितना हो जाएगा, 6 का कमी होगा एक पे, सुनोगे 6 का कमी मतलब 6 पे एक का कमी होगा, और क्वेश्चन के अनुसार बोला तीन का कमी हुआ। ठीक है, बोला जा रहा है तो एक बराबर में तीन तो छह बराबर में अट्ठारह, तो पहले अट्ठारह केजी आप ले रहे थे कितना में, 630 में, तो 630 में 18 केजी लेते, एक केजी का दाम कितना था, अठारह से भाग दे दीजिए, अठारह से भाग दोगे तो नौ दूनी अट्ठारह, नौ सत्ती तिरसठ, इससे भाग दोगे तो कितना हो जाएगा सत्तर पैंतीस, पैंतीस रुपया पर केजी, पैंतीस रुपया पर केजी, पैंतीस रुपया पर केजी, पैंतीस रुपया पर केजी होगा बुआ। आगे बढ़ते हैं, ये बताएंगे, बोला ए और बी की क्षमता पांच अनुपात छह के अनुपात में है, साथ मिलकर कार्य करते हुए दोनों एक काम को 120 दिनों में पूरा कर सकते हैं, बी अकेला उस काम का 40 परसेंट हिस्सा। देखो दोनों मिलके छह पांच ग्यारह काम एक दिनों में करता है, 120 दिनों में पूरा काम कर, कर दिया, तो टोटल वर्क ये होगा। बोला इसका 40 परसेंट काम करवाना है, तो 40 परसेंट काम किससे करवाना है, तो बी से, कितना दिन, तो बी के एफिशिएंसी छह है, तो छह से भाग दे दीजिए, परसेंटेज से डबल जीरो कट जाएगा, छह दूनी बारह, चार दूनी आठ, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, अट्ठासी दिनों में।
लगे एक राशि चार परसेंट के वार्षिक दर से साधारण ब्याज पे पांच वर्षों में इतना हो जाती है, उसी राशि पे इतना वर्षों के लिए साढ़े सात परसेंट की दर से साधारण ब्याज क्या होगा। देखोगे चार परसेंट की दर से चार पंचे बीस, तो पी का एक सौ बीस परसेंट बन गया, और यह हो कितना जाता है बासठ चालीस, जीरो से जीरो कट गया। ये वाला अगर काटोगे सुनोगे तो ये बारह पंचे साठ, बारह दूनी चौबीस, पी बराबर में हो जाएगा बावन सौ। ठीक है, बोला तो उसी राशि पर पचे पच्चीस पच्चीस और दो सत्ताईस बटा पांच वर्षों में साढ़े सात परसेंट, तो देखोगे बावन सौ का साधारण ब्याज निकालना कितना, सत्ताईस बटा पांच वर्षों में सात दूनी चौदह एक पंद्रह बटा दो परसेंट, परसेंट से डबल जीरो कट जाएगा। ठीक है, ये कितना हो जाएगा, ये कटेगा पांच तिया पंद्रह हो जाएगा, ये कटेगा दो छब्बीस, छब्बीस दूनी बावन हो जाएगा। अब इसको अगर छः, ये छः सत्ते बयालीस, दो तीन दूनी छः, इकाई अंक छः, दो दो का इकाई अंक छः आ रहा, इसको गुना कर लेंगे, सत्ताईस तिया इक्यासी होता है और छब्बीस गुना करोगे तो ये हो जाएगा छः और आठ छः के अड़तालीस, दो आठ दूनी सोलह, ये छः आठ दो दस और छः चार दस एक ग्यारह दो, डी नंबर आपका आंसर हो जाएगा डी, आंसर हो जाएगा डी। बोला गया है इक्यासी सौ टन है, सुनोगे चावल की उपजाऊ क्या होगी, चावल की उपजाऊ क्या होगी, तो यदि कुल उत्पादन इक्यासी सौ टन है तो चावल के उत्पादन चालीस डिग्री है, तो इक्यासी सौ में चालीस डिग्री कितना में, चालीस डिग्री तीन सौ साठ में, ये कटेगा ये नौ हो जाएगा, नौ से कटेगा नौ नौ इक्यासी, नौ सौ कितना हो जाएगा, नौ सौ, नौ सौ हो जाएगा। इसे बताएंगे। बोला गया एक लड़के से दी गई संख्या में पांच बटा ग्यारह से गुना करने के लिए कहा गया, इसके बजाय उसने कर दी, क्या कर दी, तो पांच बटा ग्यारह से भाग कर दी, परिणाम स्वरूप उसके उत्तर, उत्तर क्या हुआ, सही उत्तर से एक सौ बिरानवे अधिक आया। तो दी गई संख्या के देखो भाग करने का मतलब मान लीजिए x है, इसमें भाग कर दिया पांच बटा ग्यारह से, तो ये ग्यारह ऊपर चला जाएगा, ग्यारह एक्स बटा पांच हो जाएगा। कोई संख्या था x, उसमें गुना करने के लिए बोला गया पांच बटा ग्यारह से, गुना करेगा तो पांच एक्स बटा ग्यारह हो जाएगा। तो यहां से क्या हो गया, ग्यारह एक्स बटा पांच और माइनस में पाँच एक्स बट्टा ग्यारह, यही दोनों का अंतर आया है कितना, एक सौ बिरानवे। अब ये करोगे एक सौ इक्कीस पचे पच्चीस एक्स, ठीक है, और बट्टा में ग्यारह पचे पचपन, ये हो जाएगा एक सौ बिरानवे। अब इसको क्या करना है, एक सौ इक्कीस में से पच्चीस घटाओगे तो ग्यारह में से पांच जाएगा तो छह हो जाएगा, और ग्यारह में से दो जाएगा तो नौ हो जाएगा, ठीक है। छियानवे एक्स बट्टा में पचपन, अब बराबर में एक सौ बिरानवे, ये दो बार में कट जाएगा, ये इधर जाएगा तो पांच दूनी दस, एक ग्यारह, एक सौ दस आपका आंसर आएगा। वो संख्या जो था एक सौ दस से गुना करने के लिए बोला गया था, एक सौ दस से गुना करने के लिए बोला गया था। लगे एक एक कामगार के रूप में बी से दुगना अच्छा काम करता है, ए बी से दुगना अच्छा काम करता है और एक साथ मिलकर 20 दिनों में एक काम पूरा करता है। देखोगे एक साथ मिलेगा तो तीन काम होगा और 20 दिनों में पूरा काम हो जाएगा 60, ठीक है। बोला था ए अकेला कितने दिनों में काम को पूरा करता है, ए अकेला 60 है, दो के स्पीड से काम करेगा 30 दिन लगाएगा, 30 दिन लगाएगा, कितना दिन लगाएगा, 30 दिन लगाएगा। और 2000 की तुलना में 2001 में उर्वरकों के उत्पादन में प्रतिशत वृद्धि, 2000 दो, 2000 में 2000 यहाँ 50 है और 2001 में 75 है, कितना का वृद्धि हुआ था, 15 का वृद्धि हुआ, कहाँ से, 50 से, और क्योंकि 15 से 50 से 75 हो गया, 15 का वृद्धि हुआ कहाँ से, सॉरी 25 का वृद्धि हुआ, 25 का वृद्धि हुआ 50 से, परसेंटेज लगाने के लिए 100 से गुना, 25 दूनी 50 100 हो जाएगा, और ये 25 दूनी 50, 50 परसेंट की वृद्धि, 50 परसेंट का वृद्धि। लगा एक थैली में 50 पैसे, 25 पैसे, 10 पैसे के सिक्के हैं, 50 पैसे है, 50 पैसे, 25 पैसे, 10 पैसे के सिक्के हैं, कितना, 5 9 4 के अनुपात में है, ठीक है, सिक्के का अनुपात है ये पचे पच्चीस मतलब 250 पैसा, 25 नंबर 275 पैसा, 10 40 पैसा, टोटल जोड़ोगे तो ये हो जाएगा 5, उसके बाद सात पाँच बारह, बारह बारह हो जाएगा, सात पाँच बारह, बारह चार सोलह, दो दो चार और एक पाँच, इतना पैसा टोटल हुआ। और टोटल बोला जाता है, क्या बोला गया, टोटल मिलाकर, कुल मिलाकर आप रुपया बनाने के लिए इसको यहाँ से भाग दे देगा, छः सौ दो सौ छः रुपया, तो इतना बराबर में दो सौ छः रुपया, ठीक है। इसको उड़ा दोगे, अगर काटते हो, काट के देखते हो क्या होता है, ठीक है। अगर काटोगे पाँच से काटोगे तो एक पाँच एक ही पाँच, ठीक है, पाँच तिया पंद्रह, और ये पाँच से काटोगे बीस, इसको काटोगे तो ये हो जाएगा तीन दूनी छः, पाँच इकाई पाँच, पाँच इकाई पाँच। एक बार देख लो बुआ, पचे पच्चीस, दो सौ पचास, पच्चीस नमा दो सौ पच्चीस होता है, पच्चीस नंबर दो सौ पच्चीस, ठीक है। अब जोड़ोगे, अब यहाँ से सही हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच, ठीक है। उसके बाद हो जाएगा पाँच दो सात, सात चार ग्यारह, ठीक है। उसके बाद दो दो चार एक पाँच, इतना इतना बराबर में हो जाएगा दो सौ छः। इसको उड़ा दोगे, काटोगे, पाँच से काटोगे तो बीस हो जाएगा, पाँच इकाई पाँच जीरो पाँच दिया पंद्रह, ये काटोगे दो बार में तो एक का मान हो जाएगा बीस दूनी चालीस, चालीस हो जाएगा। किसका पूछ रहा है? सभी प्रकार के सिक्का, एक का मान चालीस तो पाँच का मान चार पंचे बीस, दो सौ, नौ का मान नौ, नौ चौके छत्तीस, तीन सौ साठ, चार के मान तो चार चौके सोलह, एक सौ साठ, तो दो सौ, तीन सौ साठ और एक सौ साठ बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। सुनिएगा, बोला गया एक आयत की दो आसन भुजाओं का अनुपात तीन अनुपात चार दिया गया है, ठीक है। एक आयत है, आसन भुजा मतलब ये अगर तीन हो, ये अगर चार होगा, ये अगर तीन होगा तो ये चार होगा, ठीक है। ये हो गया आसन भुजा हो गया। इसकी परिमाप दिया गया, एक्स लगा लो, परिमाप होता है two into L plus B, चार तीन सात एक्स, ठीक है, बराबर में बयालीस दिया गया, छः सत्ती बयालीस, ठीक है, और ये कटेगा तीन बार में, एक्स की मान तीन आ गया, ठीक है। तो बोला गया इसकी क्या विकर्ण की लंबाई, विकर्ण ये होता तो ये हो जाएगा चार तिया बारह, ठीक है, और बारह हो गया इधर तो ये भी बारह होगा, ये हो जाएगा तीन तिया नौ, तो बारह नौ, उसके बाद क्या हो जाएगा इधर तो तीन चार पाँच ट्रिपलेट होता है, ट्रिपलेट होता है, इसमें तीन से गुना करोगे तो नौ, इस तीन से गुना करोगे बारह, तीन से गुना करोगे तो पंद्रह, तो ये वाला हो जाएगा पंद्रह, विकर्ण हो जाएगा पंद्रह, विकर्ण कितना हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा, विकर्ण पंद्रह हो जाएगा। बोला गया ये वाले मान निकालना है, तो इसको आप कर सकते हो कि वन माइनस एक बटा दो प्लस में क्या एक बटा दो माइनस एक बटा तीन, इसको अगर एलसीएम लोगे तो छः आएगा, छः छः तीन में से दो जाएगा एक, ये इसी तरीका से करते आप ये कर सकते हो एक बटा तीन माइनस में एक बटा चार, ये देखो यही चीजें है, ये हो जाएगा एन माइनस में वन बाय एन प्लस वन, ये देखोगे इससे कट जाएगा, ये इससे कट जाएगा, ये इससे कट जाएगा, यहाँ माइनस से स्टार्ट हुआ यहाँ प्लस तक जाएगा, इधर इधर प्लस वाला बच रहा है तो यहाँ माइनस वाला बचेगा, तो यहाँ क्या बचा एक माइनस में वन एन प्लस वन, इसको सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा वन जाएगा तो एन इंटू एन बटा वन, सी नंबर हो जाएगा।
बोला गया है इतना इतना को जोड़ने के बाद ये आया, और बोला गया है x का उच्चतम मान, तो फोर एक्स यही है, x यही है, इसी का उच्चतम मान सबसे हाईएस्ट, ये y है और ये तीन है, ये दो है, ये z है और ये सात है। इसको जोड़ोगे तो सात तीन दस एक ग्यारह का एक, बाकी हाथ में एक, लेकिन यहाँ क्वेश्चन में दिया एक एक आठ, तो यहाँ ग्यारह आया, ग्यारह वाला बकिया इसमें जुटा, तो मतलब हमको सात की जरूरत है, नीड है, तो z को भी जीरो कर दो और y को भी जीरो कर दो, सबसे मैक्सिमम वैल्यू सात इसी का ले लो, क्या किसका, x का, तो मैक्सिमम वैल्यू सात होगा। यही आपका आंसर हुआ।